सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का science and fun पे, जहां पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आज हम लोग मिले हैं इस एक्सपेरिमेंट्स के वन शॉट की सीरीज के अगले वन शॉट के लिए, which is metals and non metals. जो यहाँ पे नया है मैं उनको बताना चाहूँगा कि मेरा नाम आशु घई है और मैं यहाँ पे इस चैनल पे टेंथ क्लास को फिजिक्स एंड केमिस्ट्री पढ़ाता हूँ। फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के वन शॉट्स की सीरीज़ हमने यहाँ पे ऑब्वियस होता है बायो की भी सीरीज़ चल रही है, हर एक सब्जेक्ट की सीरीज़ चल रही है, <clears throat> लेकिन मैं आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री पढ़ाता हूँ। और मैंने यहाँ पे एक बहुत ही प्यारी सी सीरीज़ स्टार्ट की है जिसको आप लोग बहुत प्यार दे रहे हैं, जिसमें हम लोग एक्सपेरिमेंट्स के साथ वन शॉट को रिकॉर्ड करते हैं, डेमॉन्स्ट्रेशंस के साथ वन शॉट को रिकॉर्ड करते हैं। इस सीरीज़ में हमने light chapter, human eye, electricity, acid bases and salt, chemical reaction and equation, ये पांच चैप्टर अपलोड कर दिए हैं। तो अब ये सिक्स यानी कि छठा चैप्टर हमारे पास आता है, which is metals and non metal. बहुत सारे बच्चों के metals and non metal term two में, मतलब कि मिड टर्म वन में नहीं आया, अब वो मिड टर्म टू में आएगा, <clears throat> इसलिए अभी तक हमने इस चैप्टर को यहाँ पे नहीं कराया था। लेकिन उससे भी इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ पर डिस्कस करना चाहूँगा। अगर आपने हमारे सारे प्रीवियस वन शॉट्स देखे हैं तो आपको पता होगा हमने शुरू से लेके एंड तक लगभग हर चीज़ को एक्सपेरिमेंट के तरीके समझाने की कोशिश की है। इस चैप्टर में क्या है, इस चैप्टर का जो 50% हिस्सा है which is extraction of metal, यानी मेटल को नेचर में से कैसे एक्सट्रैक्ट किया जाता है, उसके लिए आपको इंडस्ट्रियल मशीनरी चाहिए होती है, इंडस्ट्रियल सेटअप चाहिए होते हैं, और मतलब ऑब्वियस बात है जो कि फैक्ट्रीज में ही हो सकता है, और कुछ चीज़ों के लिए तो लाइसेंस भी चाहिए होता है जो कि हमारे पास ऑब्वियस बात है नहीं। The only point behind this is कि हम एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल वाले हिस्से में जब पहुंचेंगे, जो कि इस चैप्टर का पचास प्रतिशत हिस्सा होगा, वहां पे हमारे पास कोई एक्टिविटीज, कोई एक्सपेरिमेंट, कोई डेमोन्स्ट्रेशन नहीं होंगे, लेकिन हाँ चैप्टर बहुत प्यारा रहेगा, बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ेंगे। और शुरू के 50% में एक दो चीज़ें ऐसी भी होंगी जो हम लोगों ने एसिड बेसिस सॉल्ट में ही पहले कर ली होंगी, तो यहाँ पे हम उसको दोबारा से करेंगे। हो सकता है मैं कॉपी पेस्ट ही कर दूं क्योंकि हमने वहाँ पहले भी किया हुआ है। अगर आपने वो देख रखा है one shot acid base salt का, तो आप वो वाला पार्ट स्किप भी कर सकते हो, और अगर नहीं देखा हुआ है तो वाला पार्ट आप देख लेना। मतलब the point is कि यहाँ पे आपको बाकी चैप्टर्स के मुकाबले थोड़ा कम एक्सपेरिमेंट देखने को मिलेंगे, क्योंकि इसका आधा हिस्सा इंडस्ट्रियल पढ़ाई है, यानी कि फैक्ट्रीज में कैसे नेचर से ओर्स लाके उसे एक्सट्रैक्ट एंड ऑल किया जाता है। चलो ठीक है, चैप्टर को शुरू करने से पहले मेटल्स एंड नॉन मेटल को पहले समझना बहुत ज़रूरी रहता है। देखो होता क्या है, मैं हमेशा से अपने ऑफलाइन में एक सवाल पूछता हूँ। सवाल क्या है? अच्छा, जो बच्चे नए हैं मैं उनको यहाँ बता दूं, हम पूरे वन शॉट के दौरान कुछ सवाल पूछते हैं, आपको कमेंट सेक्शन में टाइम स्टैम्प के हिसाब से उसका आंसर देना होता है, जिससे कि एक फील आती है। ठीक है, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगा, सवाल का आंसर आपको अपने मन में सोचना है, बस इसका आंसर लिखना नहीं है। सवाल यह है कि क्या आप आंख बंद करके इमेजिन कर सकते हैं मेरे चाचा जी को?
तो आंसर है नहीं कर सकते। आप अपने मन में कुछ भी इमेजिन कर रहे होगे, let us suppose आप ये इमेजिन कर रहे होगे कि मेरे चाचा जी गंजे हैं। <coughs> मैंने अपने ऑफलाइन में सवाल पूछा था तो मेरे बच्चों ने मुझे कहा था कि पेड बैच में ये पूछा था तो बच्चों ने कहा था कि आपके चाचा जी सेम आपके जैसे होंगे, बस उनके बाल सफ़ेद होंगे, उनकी मूछें होंगी, बट क्या ये ज़रूरी है? नहीं। तो आप बस ऐसी एजम्पशन लगा सकते हो कि मेरे चाचा जी कैसे हैं। अब मैं बहुत सारे बच्चों को जानता हूँ, आप भी इनमें से होंगे, जिनको जब मैं बोलता हूँ मेटल तो तो उनके दिमाग में कुछ ना कुछ आता है, लेकिन जब मैं बोलता हूँ नॉन मेटल तो उनके दिमाग में कुछ आता ही नहीं है। अब क्योंकि इस चैप्टर में हम सबसे पहले फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ने वाले हैं इनकी, तो आपको सबसे पहले समझना होगा, जब भी मैं बोलूँ मेटल तो आपके दिमाग में कुछ आना चाहिए जो कि आता होगा गोल्ड, सिल्वर, आयरन, एल्यूमिनियम या बहुत सारे और मेटल्स। लेकिन अक्सर बच्चों के दिमाग में नॉन मेटल बोलते हुए कुछ भी नहीं आता है। तो इससे पहले हम आगे बढ़ें, हमें यहाँ पे बात करनी होगी कि दुनिया में जितने भी मैटर हैं, जितने भी मैटर हैं, हमने नाइन्थ क्लास में उन्हें दो हिस्सों में डिवाइड किया था। एक था हमारे पास प्योर मैटर और एक था हमारे पास इम्प्योर मैटर। हमने नाइन्थ क्लास में मैटर को प्योर और इम्प्योर में डिवाइड किया था। अब प्योर मैटर को भी हमने दो चीज़ों में डिवाइड किया था। एक थे हमारे पास एलिमेंट्स, एलिमेंट्स वो होते थे जो एक ही टाइप के एटम से मिलके बने होते थे, और एक होते थे कंपाउंड्स जो दो या दो से ज़्यादा एटम से मिलके बनते थे, उनको हमने कंपाउंड्स कहा था। इम्प्योर चीज़ें ऑब्वियसली बात है मिक्सचर थी, homogeneous, heterogeneous, colloid, solution, suspension, वहाँ नहीं जा रहा। अब कंपाउंड्स तीन प्रकार के होते हैं जिनके बारे में हम लोग पढ़ाई कर चुके हैं, एसिड्स, बेसिड्स एंड सॉल्ट्स। इनके बारे में हम लोगों ने पूरा एक चैप्टर पढ़ लिया है। वहीं पे एलिमेंट्स जो होते हैं वो भी तीन प्रकार के होते हैं जिनके बारे में हमें इस चैप्टर में पढ़ना है, यानी कि मेटल्स, नॉन मेटल्स एंड तीसरा आपको पता ही होगा शायद मेटलॉइड्स। अब है क्या, अगर हम इस बात को समझें कि हम लोग पढ़ क्या रहे हैं, आपको पता होना चाहिए हम लोग मैटर में प्योर फॉर्म में एलिमेंट्स को पढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले तो मैं जब भी बोलता हूँ नॉन मेटल, कुछ बच्चे बोलते हैं प्लास्टिक, कुछ बच्चे बोलते हैं लकड़ी यानी वुड। पहली बात तो प्लास्टिक और वुड एलिमेंट है ही नहीं। प्लास्टिक और वुड, अब वुड जैसे कि एक मिक्सचर है, प्लास्टिक अगर मान लो पॉलीविनाइल क्लोराइड है तो वो एक कंपाउंड है। तो सबसे पहले तो क्लियर करो, हम इस चैप्टर में सिर्फ एलिमेंट्स यानी एक प्रकार के एटम से मिलकर बनने वाली चीजों की बात करने वाले हैं। इतना समझ आया? ठीक है। अब उसमें भी मेटल्स जब मैं बोलता हूं तो आपके दिमाग में गोल्ड, सिल्वर, प्लैटिनम, कॉपर, हो सकता है सोडियम, पोटेशियम आपके दिमाग में आता हो। लेकिन वहीं पे पता नहीं क्यों नॉन मेटल्स बोलते हैं बच्चों के दिमाग में कुछ नहीं आता। अब प्रॉब्लम क्या है, मोस्ट ऑफ द जो नॉन मेटल्स हमारे पास हैं वो गैसेस हैं, जैसे ऑक्सीजन है, फ्लोरीन है, क्लोरीन है, नाइट्रोजन है, ये सब गैसेस हैं।
अब मैं अगर बोलूं ऑक्सीजन तो आप इमेजिन भी क्या ही करोगे, अब मैं बोलूं क्लोरीन तो आप इमेजिन भी क्या ही करोगे। लेकिन दुनिया में कुछ नॉन मेटल्स ऐसे भी हैं जो सॉलिड हैं और आपको उन्हें इमेजिन करना होगा, जैसे कि ग्रेफाइट यानी कि कार्बन, अभी के लिए ग्रेफाइट कह देते हैं, जैसे कि सल्फर। अब हो सकता है आपने सल्फर और ग्रेफाइट ना देखा हो, ग्रेफाइट तो खैर मैं आपको आज दिखाने वाला हूं, बट अभी के लिए आप कोयला समझ लो, चलो कोयला या पेंसिल की लेड समझ लो, समझने के लिए थोड़ा सा अलग है, ऑब्वियसली बात है, बट अभी के लिए समझने के लिए पेंसिल की लेड समझ लो, ग्रेफाइट समझ लो। इनके अंदर लार्ज अमाउंट में ग्रेफाइट इटसेल्फ होता है। अब जब भी मैं बोलूंगा नॉन मेटल आपके दिमाग में ग्रेफाइट आना चाहिए, ऐसे जब भी मैं बोलूंगा नॉन मेटल आपके दिमाग में सल्फर आना चाहिए। अब आप में से सभी ने 99% लोगों ने सल्फर नहीं देखा होगा। सल्फर कैसे इमेजिन करें? समझो येलो रंग का चौक है आपके पास, मैं सल्फर तो नहीं दिखा पाऊंगा आपको अभी, लेकिन येलो रंग का चौक आप इमेजिन करो। एक येलो रंग का चौक, येलो रंग का चौक सल्फर नहीं होता है, लेकिन सल्फर एग्जैक्टली येलो रंग के चौक जैसा ही होता है। तो येलो चौक को आप सल्फर इमेजिन कर सकते हो बड़े आराम से। तो इसीलिए जब मैं बोलूं मेटल आपके दिमाग में कुछ आएगा, लेकिन आज के बाद नॉन मेटल बोलते हुए भी आपके दिमाग में कुछ ना कुछ आना चाहिए, जैसे कि ग्रेफाइट यानी कि मन में आप कोयला को समझ लो, या फिर सल्फर जिसको मन में आप येलो रंग का चौक समझ सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं physical properties of metals and non metals, यानी कि ऐसी प्रॉपर्टीज जिनको सिर्फ देख के या छू के या महसूस करके पता लगाया जा सकता है, उन्हें हम फिजिकल प्रॉपर्टीज कहते हैं। ये हम लोग एसिड बेसिस एंड सॉल्ट में बात कर चुके हैं। तो सबसे पहले जो फिजिकल प्रॉपर्टी हम लोगों को पढ़नी है वो हमारे पास आती है मेलिएबिलिटी। अब ये मेलिएबिलिटी क्या होता है? देखो, कई चीजें ऐसी होती हैं जिनको अगर आप ठोको, जिनको आप अगर हथौड़े से मारो तो वो चपटी होती चली जाती हैं, वो टूटती नहीं है बल्कि वो और फ्लैट होती चली जाती हैं। ऐसी प्रॉपर्टी को बोलते हैं मेलिएबिलिटी, और जो भी ये प्रॉपर्टी शो करता है हम कहते हैं कि वो मेलिएबल है। अब जो मेटल्स होते हैं जैसे गोल्ड, सिल्वर, अगेन अभी हम बात करेंगे कुछ मेटल्स के बारे में, आयरन, यहाँ पे कुछ आयरन की कीलें हैं मेरे पास, इसको हम लोग हथौड़े से मारेंगे, जो कि शायद कॉमन सेंस भी है कि मेटल्स आर मेलिएबल। लेकिन वहीं पे अगर आप नॉन मेटल्स को इमेजिन करोगे या सल्फर को इमेजिन करो, सल्फर मतलब मन में बोलना है येलो रंग के चौक को इमेजिन करोगे। अब येलो रंग के चौक को अगर आप पीटोगे तो वो चपटा हो जाएगा या चूरा हो जाएगा? आंसर है वो चूरा हो जाएगा, पाउडर बन जाएगा। तो जो मेटल्स होते हैं वो तो मेलिएबल होते हैं, लेकिन नॉन मेटल्स को हथौड़ा मारने पे वो चपटे नहीं होते हैं, वो टूट जाते हैं, और ऐसे लोगों को हम ब्रिटल कहते हैं, ब्रिटल। तो लिखा हुआ है all metals are malleable but non metals are not malleable, basically they are brittle, ठीक है ना। अब एक नोट का पॉइंट भी यहाँ पे आपको मिलेगा, which is कि जो गोल्ड होता है, गोल्ड वो लगभग लगभग आप ऐसा कह सकते हैं कि दुनिया का सबसे ज्यादा मेलिएबल सब्सटेंस है। लगभग लगभग कह सकते हैं कि gold is the most malleable substance या most malleable metal we have.
आपने नोटिस किया होगा मिठाइयों के ऊपर सिल्वर की एक बहुत पतली सी लेयर लगाई जाती है। मेटल्स जो मिठाई जो होती है उसके ऊपर सिल, इसको सिल्वर का वर्क बोलते हैं। सिल्वर की एक बहुत पतली सी लेयर लगाई जाती है और वहीं पे कभी कभार मिठाइयों पे गोल्ड की भी लेयर लगाई जाती है। नाइन्थ क्लास अगर आपको याद हो तो रदरफोर्ड जी ने गोल्ड की फॉइल ली थी। क्यों? बिकॉज गोल्ड सबसे मेलिएबल मेटल है। इसकी इतनी पतली शीट बन सकती है गोल्ड और सिल्वर की कि आप उसे खा भी सकते हो। हाँ, वो असली गोल्ड और सिल्वर होता है अगर आप अच्छी जगह से मिठाई लेके आते हैं तो, ठीक है ना। तो मेलिएबल होते हैं कौन? मेटल्स, लेकिन नॉन मेटल्स मेलिएबल नहीं होते। आप उसको एक बार छोटे से डेमोन्स्ट्रेशन से एक मेटल को और एक नॉन मेटल को हथौड़े से पीट के देखते हैं कि कौन मेलिएबल है और कौन नहीं। चलिए,
अब ये मैंने एक सेल को खोल दिया है जिसके अंदर ग्रेफाइट है। अब अगर मैं इस पर हथौड़ा मारूं तो आप देख सकते हैं कि कैसे ग्रेफाइट चूरा हो रहा है। इसके अंदर ग्रेफाइट की एक रॉड है। ये ग्रेफाइट जो है वो कैसे पाउडर के फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है जब इस पर हथौड़ा मारा जा रहा है। ये देखो, एक छोटा सा ग्रेफाइट का पीस है मेरे पास। अगर मैं इस पर हथौड़ा मारूं, वैसे जो टूटा वो भी ग्रेफाइट था या उसके बाय प्रोडक्ट थे, लेकिन अगर मैं इस पर हथौड़ा मारूं तो ये आप देख सकते हैं कैसे ब्रिटल यानी पाउडर की फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। वहीं पर अगर मैं एक लोहे की कील ले लूँ, लोहे की कील आप सभी ने देखी है, अगर मैं इस पर हथौड़ा मारूँ, थोड़ा ज़्यादा तेज़ी से हथौड़ा मारना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत हार्ड होते हैं मेटल्स, आपको सबको पता ही है, बाकी अभी हम आगे पढ़ेंगे भी। बट अगर मैं इस पर बहुत तेज़ी से हथौड़ा मारूँ तो आप देख सकेंगे कि ये कैसे चपटा हो रहा है, टूट नहीं रहा है लेकिन ये चपटा हो रहा है क्योंकि मेटल्स मेलिएबल होते हैं लेकिन नॉन मेटल्स नहीं होते हैं।
हाँ जी, तो हमने देखा आई होप कि मेटल्स मेलिएबल हैं और नॉन मेटल्स नहीं। फिर वहीं पे हमारे पास सेकंड प्रॉपर्टी आती है जिसको हम लोग बोलते हैं डक्टिलिटी। अब डक्टिलिटी का मतलब होता है खींच के वायर्स बना देना। डक्टिलिटी का मतलब होता है कि मैंने किसी को खींच के वायर्स में कन्वर्ट कर दिया। अब क्या अगर मैं मेटल्स को खींचूंगा, अगर मैं मेटल्स को स्ट्रेच करूंगा, या मान लो मेरे पास एक मेटल की रॉड है और मैं उसको गन्ने की मशीन में पास कराऊंगा तो वो टूटेगी नहीं बल्कि वो और बड़ी होती चली जाएगी। मैं और पास कराऊंगा तो वो और बड़ी होती चली जाएगी। लेकिन वहीं पे नॉन मेटल, मान लो मैं सल्फर को या ग्रेफाइट को उस जूस की मशीन में से निकालूंगा तो आप सबको पता है वो पाउडर बन जाएगा, चूरा हो जाएगा। तो अगेन मेटल्स डक्टाइल होते हैं, मतलब खींचने पे इनकी तारें बन सकती हैं। अगर आपको डक्टाइल का मतलब नहीं पता तो आप चाहो तो लिख सकते हो, Ductility is a property in which any substance can be drawn into wires, है ना। Ductility is a property in which any substance can be drawn into wires. ऐसे ही malleability में when a substance is beaten with a hammer and if it converts in the form of sheet then the substance is called malleable. ठीक है, तो वो आपको वैसे पता ही है, बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं। अच्छा, वहीं पे अगर हम लोग बात करें सोनोरिटी की, यानी कि सोनोरस की, अब मेटल्स के साथ क्या खास है कि अगर आप, पहली बात तो सोनोरस का मतलब क्या होता है, देखो जैसे कि अगर मैं एक सल्फर की रॉड ले लूँ और उसके ऊपर मैं ऐसे टक करके मारूं तो आवाज़ तो आएगी, आवाज़ तो सभी से आती है, लेकिन सल्फर और ग्रेफाइट रिंगिंग साउंड नहीं पैदा करते। मतलब जैसे अगर मैं मेटल के ऊपर मारूं टंग, ऐसे करके आवाज आएगी, यानी रिंगिंग साउंड पैदा होगी। एक लोहे के स्केल को आपने अपने स्कूल में बहुत बार ऐसे करके एक तरफ से मारा होगा और वो वाइब्रेट करता है। तो रिंगिंग साउंड, जितने भी बेल्स होती हैं उनको हमेशा मेटल से क्यों बनाते हैं, उनके गोंग को हमेशा मेटल से क्यों बनाते हैं, जितने भी मंदिर में घंटियां होती हैं वो सारी मेटल की क्यों बनी होती हैं, क्योंकि जब वो टकराती हैं आपस में तो वो रिंगिंग साउंड पैदा करती हैं और बेल अच्छा साउंड करती है। वहीं पे इमेजिन करो कि हमने मंदिर की एक घंटी को ग्रेफाइट से अगर बना रखा है या सल्फर से अगर बना रखा है, और अगर मैं मारूंगा तो ऐसे बड़ी टक करके, ऐसे ढम करके, बस ऐसे करके एक आवाज़ आएगी, ऐसे ऐसे करके एक आवाज़ आएगी, बट वो रिंगिंग साउंड नहीं होगी। जैसे कि अगर मैं अपने फ़ोन पे मार रहा हूँ, आवाज़ तो आ रही, ऑल्दो मैं ये नहीं कह रहा कि ये नॉन मेटल है, बट यहाँ पे रिंगिंग साउंड नहीं आ रही है, रिंगिंग साउंड नहीं आ रही है ना। वैसे तो मेरे, मैंने इसको अपने हाथ में पकड़ा हुआ है तो इसमें भी रिंगिंग साउंड नहीं आएगी, लेकिन अगर मैं इसको धागे से टंगाऊं, पता है आपको यार, मतलब ये तो रिंगिंग साउंड पैदा होती है मेटल्स के अंदर, ठीक है ना। All metals show property of sonority, that means all metals produce ringing sound when beaten, but non-metal ऐसा नहीं करते हैं। इसके बाद हमारी जो अगली प्रॉपर्टी आती है वो आती है डेंसिटी की। अब डेंसिटी को समझने के लिए अगर मैं आपको ऐसे बोलूं कि आप क्या करो, एक बोतल में मेटल्स भर लो जनरली कोई भी, और एक में नॉन मेटल जनरली, तो कौन सी वाली बॉटल भारी होगी अगर दोनों का अमाउंट, दोनों की वॉल्यूम सेम है? तो आप सब जानते हैं कि कौन सी वाली बॉटल बहुत ज़्यादा भारी हो जाएगी, मेटल वाली। <coughs> ठीक है, एक्सेप्शनल केस हमारे पास हैं, कहीं कहीं ऐसे नॉन मेटल भी हैं जिनकी डेंसिटी मेटल से बहुत ज़्यादा है, बट मोस्टली अब जैसे अगर मैं आपको बोलूँ एक बॉटल में मेटल भरो तो आप कौन सा मेटल भरोगे, तो ऑब्वियसली मतलब आयरन भरोगे, कॉपर भरोगे, हो सकता है जो बहुत ज़्यादा अमीर हो वो गोल्ड भर दे, सिल्वर भर दे, प्लैटिनम भर दे। लेकिन ये मेटल सारे के सारे अगर आप एक लीटर की बॉटल में भरोगे और वहीं पे एक लीटर की बॉटल में नॉन मेटल भरोगे, नॉन मेटल ऑक्सीजन है, फ्लोरीन है, जो गैस ही है, सॉलिड में ही भरोगे तो कौन सा भरोगे आप, ग्रेफाइट भरोगे, सल्फर भरोगे, तो फिर भी जो मेटल्स वाली बॉटल होगी वो नॉन मेटल वाली बॉटल से काफ़ी ज़्यादा हैवी होगी, क्योंकि जो मेटल्स होते हैं उनकी जो डेंसिटी रहती है वो काफ़ी ज़्यादा हाई रहती है as compare to non metals, as compare to non metal. अब दुनिया में ऐसे भी नॉन मेटल हैं जैसे कि डायमंड, आपने शायद नाम सुन, क्या बात कर रहा हूँ मैं, तुम्हारे सामने खड़ा एक, ओहो भाई साहब बहुत गहरी बात बोल दी आप सबने। बेटा डायमंड का नाम तो सुना ही होगा। डायमंड जो होता है वो पहली बात तो हम पढ़ेंगे कार्बोनेट्स कंपाउंड में, वो कार्बन का बना होता है, मतलब वो कार्बन ही है। डायमंड और ग्रेफाइट दोनों कार्बन ही होते हैं। बस अभी हम पढ़ेंगे उस चैप्टर में कि ये इनमें ऐसा क्या है कि एक ग्रेफाइट बन गया और एक डायमंड बन गया। बट डायमंड मतलब कार्बन है। अब डायमंड एक नॉन मेटल है, बट वो कितना ज़्यादा डेंसर है, मतलब वो इतना डेंसर है कि कुछ कुछ मेटल से भी ज़्यादा डेंसर है। ऑल्दो बाकी सारे नॉन मेटल्स उतने डेंसिटी वाइज हाई नहीं होते हैं, बट ठीक है, metals are generally denser than non metals. और वहीं पे नॉन मेटल्स में एक एक्सेप्शनल केस है डायमंड, जो कि बहुत ज़्यादा डेंसिटी वाला है। इसके बाद आता है लस्टर। लस्टर का मतलब होता है चमकना। लस्टर का मतलब होता है चमकना। क्या मेटल्स के पास चमक होती है? अक्सर यस।
Most of the metals, most of the क्या, मुझे जो भी मेटल्स याद आ रहे हैं सारे के सारे चमकते हैं, मुझे एक भी ऐसा मेटल नहीं पता जो चमकता ना हो। अब वो अलग बात है कि जो हमारा आयरन है, आयरन पे रस्ट लग जाती है, रस्ट की वजह से उसकी चमक छुप जाती है। पर अगर आप उस रस्ट को हटा दो, या कभी आपने देखा होगा एक लोहे का सरिया जो पड़ा रहता है, रस्ट खा जाता है, अब उसको जब आप काटते हो तो जहां से काटते हो वहां से वो चमक रहा होता है। Same goes for sodium also. Sodium ऊपर से ऑक्सीडाइज हो जाता है, पढ़ेंगे हम, उसके ऊपर ऑक्सीजन की लेयर बन जाती है, कोरोड हो जाता है, ऑक्सीडाइज हो जाता है, लेकिन जब उसको हम काटते हैं, जहां से काटते हैं वो चमक रहा होता है। अब ये गोल्ड की रिंग है, तो ये आ, मतलब मेरी शादी की अंगूठी है, तो ये अभी भी चमक रही है क्योंकि ये मेटल्स के पास चमक रहती है। गोल्ड जल्दी रिएक्ट भी नहीं होता, सिल्वर, ये सब प्लैटिनम, ये सब चमकते हैं, बट नॉन मेटल्स अक्सर चमकते नहीं हैं। दुनिया में दो तीन नॉन मेटल्स हैं जो चमकते हैं, जैसे डायमंड है, आयोडीन है, ब्रोमीन है, ये चमकते हैं, but most of the non metals dull होते हैं, उनमें कोई चमक नहीं होती है। तो metals are generally have shiny और lustre surface and can be polished. उनको हम पॉलिश भी, जो जिसकी चमक होगी उसको पॉलिश भी किया जा सकता है, ऑब्वियस बात है। वहीं पे non metals are dull and can not be polish. Non metals बहुत डल होते हैं और उनको हम पॉलिश नहीं कर सकते। अगेन यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो डायमंड है हमारे पास वो इकलौता ऐसा नॉन मेटल नहीं है। डायमंड है, ब्रोमीन है, आयोडीन है, जो कि नॉन मेटल है लेकिन वो चमकते हैं। आप सबको पता है डायमंड की ज्वेलरी क्यों बनाई जाती है, क्योंकि उसमें एक चमक है और वो सालों साल ख़त्म नहीं होती है, इसलिए उसकी ज्वेलरी बनाई जाती है। ठीक है ना बेटा। इसके बाद आता है कंडक्शन ऑफ हीट। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। क्या कंडक्शन ऑफ हीट का मतलब आपको पता ही होगा, गुड कंडक्टर और बैड कंडक्टर। क्या metals good conductor of heat होते हैं? तो आंसर है यस, बिल्कुल होते हैं। और इसको भी हम एक छोटी सी एक्टिविटी से समझने वाले हैं। वैसे तो आप सबको पता है कि मेटल्स के पार, और हम ये जो एक्टिविटी करने वाले हैं NCERT की है, पर हम सब जानते हैं कि मेटल्स के पार बहुत आसानी से हीट चली जाती है क्योंकि metals are good conductor of heat. वहीं पे नॉन मेटल्स की अगर बात करें तो उनमें से हीट आसानी से जा नहीं सकती है, तो नॉन मेटल्स बन जाते हैं बैड कंडक्टर ऑफ हीट। आओ इस बात को समझें कि मैं क्या कह रहा हूं। हम लोग क्या करने वाले हैं, अगर मैं रफली बात करूं तो हम लोग एक रॉड लेने वाले हैं मेटल की, ये NCERT की एक्टिविटी, ठीक है। हम लोग मेटल की एक रॉड लेने वाले हैं, हम लोग मेटल की एक रॉड लेने वाले हैं और इस मेटल की रॉड पे हम यहाँ पे एक स्टैंड लगा देंगे। कितना गंदा बना रहा हूँ मैं यार, इसको ऐसा करता हूँ उनसे बनाता हूँ मैं, ठीक है। हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, एक मेटल की रॉड लेने वाले हैं। ये मेटल की एक रॉड है, ठीक है। और इस मेटल की रॉड पे हम लोग क्या करेंगे, इसको एक स्टैंड से यहाँ पे, स्टैंड समझते हैं आप सब, स्टैंड से यहाँ पे जोड़ देंगे, ठीक है ना, स्टैंड से यहाँ पे जोड़ देंगे। ये हमारे पास स्टैंड हो गया, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे ये स्टैंड का बेस हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, ये स्टैंड का बेस हो गया।
अब ये जो हमारे पास रॉड है, हम क्या करेंगे इस रॉड पे, जो हमारे पास ग्लू गन होती है या वैक्स होती है, उस ग्लू गन या वैक्स से हम क्या करेंगे, यहाँ पे कुछ पिन्स को, कोई भी पिन होंगी जो हमारे पास अवेलेबल है, उन पिन्स को यहाँ पे हम लगा देंगे। ये हमारे पास पिंक कलर की पिन्स है और ये ऑरेंज कलर का ग्लू है, उससे या वैक्स से लगा देंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे वैसे तो हम केमिस्ट्री के लैब में बर्नर लेते हैं, मैं यहाँ पे बर्नर पे नहीं करूँगा, घर के गैस के चूल्हे पे करूँगा और यहाँ पे इसको हम हीट करेंगे। अब मैं जब इसको एक एंड से हीट करूँगा, जब मैं इसको एक एंड से हीट करूँगा तो क्या ऐसा कहना ठीक है कि ये पिन जो है, पिन ए जो है वो सबसे पहले गिरेगी, फिर पिन बी गिरेगी, फिर पिन सी गिरेगी और फिर पिन डी गिरेगी। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जब मैं इसको एक एंड से हीट कर रहा हूँ, धीरे धीरे हीट एक जगह से दूसरी जगह जा रही है। अब हीट के एक जगह से दूसरी जगह जाने से ये कैसे पता लग रहा है, पहली बात तो जा रही है, बिकॉज ऐसा नहीं है कि सब एक साथ गिर गई, एक एक करके गिरी। अब अमाउंट ऑफ ग्लू पे भी डिपेंड करता है, अब एक तरफ ग्लू ज़्यादा लगा दोगे एक तरफ कम, तो ये ऑब्वियस बात हो जाएगी। बट जनरली ऐसा होगा कि जो पिन्स हैं वो एक एक करके गिरेंगे, जिससे साबित हो रहा है कि आप हीट तो एक तरफ से कर रहे हो लेकिन हीट एक जगह से दूसरी जगह जा रही है। ऑल्दो ये NCERT की एक्टिविटी है इसलिए मैं करवा रहा हूँ, पर इतना लंबा चौड़ा काम भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप एक लोहे की रॉड को गैस पर रख दो, थोड़ी देर बाद आप आपको वो खुद ही महसूस हो जाएगा कि हीट आ रही है, आपको छोड़ना पड़ जाएगा रॉड। बट ठीक है, ये भी एक तरीका है, ठीक है ना। तो आओ सबसे पहले इस एक्टिविटी को यहाँ पे देखते हैं और समझते हैं कि मेटल, अच्छा हम यही काम अगर मान लो मैं मेटल की बजाय नॉन मेटल की रॉड से करूं, जो कि ऑब्वियस बात हम नहीं करने वाले, हमें पता है, और ऐसा नहीं होगा। बट मान लो मेरे पास सल्फर की एक रॉड हो और मैं ये काम सल्फर की रॉड से करूं तो जीवन भर लगा रहा हूं, ऐसा नहीं होगा। सल्फर में आग लग सकती है, सल्फर काला हो सकता है, लेकिन हीट इधर से उधर नहीं आएगी, बहुत कम ना के बराबर। एक आध पिन गिर जाए, अब देखो ना हीट यहाँ से भी तो हवा से यहाँ पहुँच रही होगी, तो पिन वैसे भी गिर सकती है, बट लास्ट वाली पिन भी गिर जाए, ये बहुत कम चांसेस हैं, ना के बराबर चांसेस हैं, समझ गए। तो इस प्रोसेस से धीरे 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 एक एक पिन जो है वो गिरती चली जाएगी। आओ एक बार इसको इस एक्टिविटी के माध्यम से देखते हैं, चलिए।
तो ये मैंने एक चाकू ले लिया और चाकू पे मैंने एक्चुअली पिंस की बजाय ग्लू गन्स की स्टिक को काट के लगा दिया छोटा छोटा, ठीक है ना। अब मैं एक तरफ से चाकू को गर्म करूँगा, यहाँ पे आप देखना। अब अगर एक तरफ से गैस पे रखेंगे इसको तो हीट एक तरफ से चाकू पे आएगी। थोड़ा सा चाकू को हम लोग टेढ़ा कर लेते हैं ताकि गिरने में आसानी हो। अब धीरे धीरे जैसे जैसे चाकू गर्म होगा थोड़ा स्पीड बढ़ा देते हैं। जैसे चाकू गर्म होगा आप देख सकते हैं ये पहला जो हमारा ग्लू गन का हिस्सा है वो गिरा ये। हाँ, अब हम इसको थोड़ा सा और हीट यहाँ पे, अब यहाँ पे इसको हम थोड़ा सा और हीट करते हैं, थोड़ा स्पीड बढ़ा रहा हूँ ताकि आपका टाइम ना वेस्ट हो। लेकिन काफ़ी देर बाद जाके, काफ़ी समय के बाद जाके एक्चुअली में ये अगला वाला हिस्सा जो है वो नीचे गिरा, लेकिन गिरा। और ऐसे ही और ऐसे ही तीसरा वाला गिरा। अब चौथे का वेट नहीं कर सकते, बहुत देर लगेगी।
हाँ ठीक है, तो आई होप हम समझे कि भाई कैसे Metals are good conductor of heat होते हैं। अब अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो मैं एक पॉइंट यहाँ पे आपको ऐड करवाना चाहूँगा। लिखा है metals are good conductor of heat whereas non metals are bad conductor of heat. अब यहाँ पे एक नोट का पॉइंट डालना चाहूँगा मैं, और वो नोट का पॉइंट कहता है कि भाई copper and silver are best conductors, और वहीं पे लेड पीबी एंड एचजी यानी मरकरी आर पुअर कंडक्टर्स। समझे क्या? क्या हमने लिखा है कि जो कॉपर है और सिल्वर है वो हमारे लिए बेस्ट कंडक्टर्स हैं, मतलब बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे कंडक्टर्स हैं। वहीं पे लेड और मरकरी जो हैं वो अच्छ, मतलब हैं तो मेटल्स, लेकिन वो अच्छे कंडक्टर नहीं है, पुअर है। मतलब इमेजिन करो आपके पास एक लेड का बना हुआ डंडा है और एक कॉपर का। आप ये दोनों डंडे अगर गैस पर रखते हो, सेम साइज, सेम चौड़ाई, सेम लंबाई, तो कौन से वाले में हीट आप तक जल्दी पहुंचेगी? कॉपर। बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा अच्छा कंडक्टर है कॉपर और सिल्वर। और यही रीज़न है, NCERT का एक सवाल भी है, NCERT का सवाल भी है कि कॉपर से क्यों हीटिंग यूटेंसिल्स बनाए जाते हैं, क्योंकि copper best conductor of heat है, है ना। कुकिंग यूटेंसिल्स तो मैं नहीं कहूँगा, हीटिंग, मैं आपको इसके ऊपर एक छोटी सी कहानी बताता हूँ। मेरे जो मामा जी हैं, मेरे जो मतलब सगे मामा जी हैं, छोटे मामा, वो आ, उनका उनकी फैक्ट्री है हीटिंग एलिमेंट्स की। वो हीटिंग एलिमेंट सप्लाई करते हैं, साथ ही साथ वो हॉट हॉट वाटर टैंक्स भी सप्लाई करते हैं होटल्स को। तो एक दिन की बात है कि मैं उनके साथ, थोड़ा छोटा था मैं, तो मैं उनके साथ एक बार किसी होटल में सप्लाई के लिए जा रहा था, मतलब ऑर्डर लेने, सामान नहीं था हमारे पास, हम ऑर्डर लेने जा रहे थे। तो ऑर्डर लेने में उनके साथ गया था, तो वहाँ पे उन्होंने कहा कि हमें ये सामान चाहिए। तो जब वो लिस्ट उन्होंने मेरे को पकड़ाई, मैंने अपने हाथ में रखी। अब हम गाड़ी में वापस आ रहे हैं, तो मैंने उन मैंने देखा कि लिस्ट में क्या लिखा हुआ है कि जो हॉट वाटर टैंक है उसमें लिखा हुआ है कॉपर और उसके डायमेंशन लिखे हुए हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि कॉपर के क्यों बने होते हैं, तो उन्होंने मुझे बताया, और रीज़न वही है कि copper best conductor of heat होता है, भले ही जल्दी ख़राब हो जाता है लेकिन इसमें पानी बहुत जल्दी गर्म होता है। और होटल्स में आपको सबको पता है समय की बहुत कीमत होगी, खासकर फाइव स्टार होटल्स में, जहाँ पे आपको वो इतना पैसा दे रहे हैं तो आपको उनको बदले में सर्विस देनी होगी कि पानी जल्दी गर्म भी हो जाए, ठीक है ना। बात समझ में आई बेटा? तो इसलिए वहाँ पे हॉट वाटर टैंक्स जो है वो कॉपर के बनाए जाते हैं, पहली बात। दूसरी बात ये भी आपको ध्यान में रखना होगा कि अगर मैं वही टैंक्स बनाता किसके, लेड के, तो वो बहुत लेट पानी को गर्म करते हैं, बिकॉज लेड उतना अच्छा कंडक्टर नहीं। अच्छा, आपने नोटिस किया होगा, शायद आपको ये बात ना पता हो, जो जल्दी गर्म होता है वो जल्दी ठंडा भी होता है, ये फैक्ट है। अब लोहा अगर जल्दी गर्म होता है तो लोहा फ्रिज में पड़ा तो ठंडा भी होगा। इसीलिए आपने नोटिस किया होगा कि आजकल एसी के अंदर लिखा हुआ आने लग गया hundred percent copper body, because copper body वाले एसी थोड़ा जल्दी ठंडक भी पैदा करते हैं। तो copper best conductor of heat है, जो जल्दी गर्म होता है वो जल्दी ठंडा भी होता है, ये भी आपको ध्यान में रखना होगा। वहीं पे आता है हमारे पास conduction of, conduction of electricity. वहीं पे हमारे पास आता है कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। अब कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी का मतलब क्या है भाई, आप सब जानते हैं metals are good conductor of electricity because they have free electrons, they have free charge. Electricity chapter में बताया था हर एक बॉडी के पास फ्री चार्ज होते हैं। अगर वो एक जगह से दूसरी जगह भागने लग गए, दौड़ने लग गए, तब वो बिजली बनाते हैं, लेकिन उनके पास फ्री चार्ज होने चाहिए जो दौड़ें। अब जो नॉन मेटल्स होते हैं, सल्फर और हमारे पास ऑक्सीजन वगैरह, इनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, जिसकी वजह से बिजली इधर से उधर ले जाने वाला ही नहीं है कोई। लेकिन वहीं पे जो मेटल्स हैं जैसे अगेन कॉपर, सिल्वर, गोल्ड, इनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जिसकी वजह से बिजली को एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। इसमें एक्सेप्शनल केस है, मैं आपको बताऊंगा, बट कैसे पता लगाएंगे कोई भी चीज़। हमारे पास यहाँ पे बल्ब है, इसके अंदर वायर है, पूरा सेटअप है, मैंने यहाँ फैलाया नहीं क्योंकि जितने ज़्यादा यहाँ पे चीज़ें होती हैं उतनी रिफ्लेक्शन बोर्ड पर थोड़ी पड़ती है, तो मैंने कुछ छोटे मोटे डब्बे में डाल दी। अब यहाँ पे क्या होता है, हम लोग क्या करेंगे भाई, हम लोग एक बल्ब लेंगे, ठीक है ना, हम लोग एक होल्डर में एक बल्ब लेंगे, यहाँ पे हमारे पास एक बल्ब लगा होगा, ये बल्ब है भाई, बहुत प्यारा सा बल्ब है, ठीक है ठीक है ठीक है। अब यहाँ पे एक वायर लगाएंगे, यहाँ पे एक वायर लगाएंगे, इस वायर के बीच में एक जगह छोड़ देंगे, ठीक है ना, जगह छोड़ देंगे, और यहाँ पे भी एक वायर लगाएंगे। अब वायर को हम लोग अपने आ, ये रहा, ठीक है ना, हमारे यहाँ पे एक सेटअप लगा देंगे, ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, ठीक है ना। अब जैसे ही मैं इसके बीच में एक मेटल का टुकड़ा लगा दूंगा, जैसे ही मैं इसके बीच में एक मेटल का टुकड़ा लगाऊंगा, मान लो मान लो मैं यहाँ पे एक मेटल का टुकड़ा लगा दूंगा, ये मेटल का टुकड़ा लगा दूंगा, तो ये मेटल का टुकड़ा जो है जैसे लगाऊंगा क्या ये बल्ब जल जाएगा? आंसर हाँ, ये बल्ब जल जाएगा। इससे क्या साबित होगा कि जो मेटल होता है वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। लेकिन वहीं पे अगर मैं इस मेटल की बजाय कोई नॉन मेटल लगाऊंगा, मान लो अब लकड़ी नॉन मेटल नहीं है बट ग्रेफाइट ग्रेफाइट सॉरी नहीं, लकड़ी तो नॉन मेटल नहीं है, लेकिन अगर मैं उसकी जगह पे लगा दूं मान लो सल्फर, तो या आप देखो खुला छोड़ रखा है तो हवा में 78% तो नाइट्रोजन है, तो ये बल्ब जलना चाहिए था अगर non metal good conductor of electricity, पर ऐसा नहीं होगा, ये बल्ब नहीं जलेगा। तो जब भी बल्ब जलेगा इससे साबित होगा कि वो चीज़ गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। आओ एक बार छोटी सी एक्टिविटी से देखते हैं कि वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है कि नहीं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कुछ एक्सेप्शनल केस हैं। ग्रेफाइट जो है, ग्रेफाइट जो है वो वैसे तो एक नॉन मेटल है, लेकिन वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। इसका रीज़न मैं आपको दूंगा कार्बन एंड इट्स कंपाउंड वाले चैप्टर में कि ग्रेफाइट वैसे तो एक नॉन मेटल है बट वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, बट आपको ये एक्सेप्शनल केस ध्यान रखना होगा। और वहीं पे again copper and silver are best conductor. Copper और सिल्वर अगर हीट के बहुत अच्छे कंडक्टर हैं तो वो बिजली के भी सबसे अच्छे कंडक्टर हैं। बट सिल्वर के हम वायर इसलिए नहीं बनाते क्योंकि एक तो सिल्वर महंगा है और दूसरा उसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है, तो वायर बहुत जल्दी पिघल जाएगी हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट से। ये भी हमने इलेक्ट्रिसिटी में पढ़ा हुआ है। तो ये है एक टेस्टर, इसको हम बेसिकली टेस्टर बोलते हैं, जिससे हम टेस्ट कर सकते हैं कोई भी चीज़ गुड कंडक्टर है या बैड। आओ जल्दी से एक बार छोटी सी एक्टिविटी देखते हैं कि कोई भी चीज़ मेटल्स गुड कंडक्टर होते हैं कि नहीं इस टेस्टर से। चलो आओ।
अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मेरे पास ये एक एल्यूमिनियम रॉड है और ये मैंने एक सर्किट बनाया है। अब ये दो तारे मैंने यहाँ पे छिल दिए हैं। अब अगर मैं इन दो तारों को जोड़ूंगा तो बल्ब जल जाएगा। अब अगर मैं इन दो तारों के बीच में कोई मेटल की चीज़ लेके आता हूँ तो आप देख सकते हैं जब इन दो तारों के बीच में कोई मेटल की चीज़ आएगी तो ये, अब ये एल्यूमिनियम है, तो एल्यूमिनियम को जब मैं, अब अगर एल्यूमिनियम को इस लकड़ी पर टच करूंगा, ये लकड़ी पर टच हो रहा है, देखो आप, ऑल्दो लकड़ी एक नॉन मेटल नहीं होती है, बट फिर भी अगर मैं इसको लकड़ी पर टच कर रहा हूँ तो ये बल्ब नहीं जलेगा। लेकिन अगर मैं इसको मेटल पे टच करूंगा तो ये बल्ब जल जाएगा, क्योंकि मेटल जो होता है वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। अब इसके बीच में कोई भी और चीज़ आएगी जो कि गुड कंडक्टर होगी तो वो बल्ब को जला देगी। जैसे अगर मैं इसको बंद करूं एक सेकेंड के लिए, और मैं यहाँ पे अगर मान लो एक ये उशांत सर की फोटो लेके आऊँ, ठीक है। अब अगर मैं इस फोटो पे मान लो, अब जैसे कि यहाँ पे ये, ये प्लास्टिक है शायद, तो ये प्लास्टिक पे भी ये नहीं जल रहा। क्यों नहीं जल रहा? क्योंकि ये एक, अ, मेटल नहीं होगा शायद, या गुड कंडक्टर नहीं होगा, लेकिन इस पे जल रहा है। इसका मतलब है कि ये जो एल्यूमिनियम की रॉड है हमारे पास, ये मैं डर रहा हूँ, हाँ, ये एल्यूमिनियम की जो रॉड है वो good conductor of basically electricity है।
ठीक है भाई, आगे बात करते हैं। तो यहाँ पे हमने देखा कि जो मेटल्स हैं वो गुड कंडक्टर ऑफ हीट भी है और कहीं ना कहीं गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी है। अब अगर आगे हम लोग बात करें हार्डनेस और अपीयरेंस के बारे में, तो हम, अ, सब शायद ये जानते हैं कि मेटल्स जनरली बहुत हार्ड होते हैं, उनकी जो अपीयरेंस होती है वो सिल्वर ग्रे होती है। देखो गोल्ड को, मरकरी को, अ, और दो चार और मेटल्स को अगर मैं छोड़ दूं तो बाकी सारे मेटल्स आपको दिखने में सिल्वर, जैसे ये मेरे पास अभी फ़िलहाल एल्यूमिनियम है, है ना, अभी एल्यूमिनियम सिल्वर है, है ना, मैं कह रहा हूँ गोल्ड को छोड़ दो, गोल्ड सिल्वर खुद अपने आप में सिल्वर है, जिंक जो है वो सिल्वर होता है, सोडियम, मैग्नीशियम, ये सब सिल्वर कलर के होते हैं। तो मेटल्स की अपीयरेंस जनरली सिल्वर ग्रेश होती है और जनरली मेटल्स हार्ड होते हैं। अगेन मरकरी इकलौता, मतलब इकलौता तो नहीं, लेकिन रूम टेम्परेचर पे एक ऐसा मेटल है जो कि लिक्विड स्टेट में होता है। ऑल्दो मेरे हाथ की गर्मी में गैलियम और, अ, फ्रांशियम जैसे मेटल्स भी मेल्ट हो जाते हैं, बट ठीक है, अगर मैं रूम टेम्परेचर की बात करूं तो मरकरी जो है वो लिक्विड होता है।
और सोडियम और पोटेशियम जैसे मेटल्स बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होते, बल्कि वो इतने सॉफ्ट होते हैं कि उन्हें चाकू से काट सकते हैं। शायद आपको पता हो 24 कैरेट गोल्ड जो होता है वो भी काफ़ी सॉफ्ट होता है, चॉकलेट जैसा होता है, जोर से दबाओगे तो इंप्रेशन थोड़े थोड़े आ जाएंगे, इसलिए उसे हार्ड करने के लिए एलॉयज बना के उसे ज्वेलरी में कन्वर्ट करते हैं, जिसको भी हम इस चैप्टर में आगे पढ़ने वाले हैं। Ultimately the point is, the overall point is कि मेटल्स जनरली हार्ड है और वो ग्रेइश अपीयरेंस में जनरली दिखते भी हैं। तो metals are generally hard and solid, ये जनरली हार्ड होते हैं, सॉलिड होते हैं, and also they have grey silver appearance, इनकी अपीयरेंस भी ग्रे सिल्वर होती है। और वहीं पे अगर हम लोग लिखें तो नॉन मेटल्स लगभग आपको हर स्टेट सॉलिड लिक्विड गैस में पाए जाएंगे। बट यहाँ पे हमारे पास एक एक्सेप्शनल केस आता है जो कि है मरकरी का। मरकरी इकलौता ऐसा नॉन मेटल है जो कि आपको लिक्विड स्टेट में मिलेगा, और वहीं पे सोडियम, पोटेशियम और लिथियम जैसे मेटल्स इतने सॉफ्ट है कि आप इन्हें चाकू से काट सकते हो। अच्छा, अब ऊपर हम लोग कह रहे हैं कि जो नॉन मेटल्स हैं वो जनरली सॉफ्ट हैं, गैसेस हैं। फैक्ट बता देता हूँ, अगर ऐसा मान लें थोड़ी देर के लिए कि हमारे पास दुनिया में 120 एलिमेंट्स हैं, ऑल्दो उससे ऊपर है, बट ठीक है, अभी एक रफ राउंड ऑफ नंबर लेते हैं, 120 एलिमेंट्स हमारे पास हैं, तो 70-80 से भी ज़्यादा हमारे पास मेटल्स हैं। तो मेटल्स का नंबर हमारे पास काफ़ी ज़्यादा परसेंटेज में है। वहीं पे नॉन मेटल्स हमारे पास बहुत कम है और बचे कुछ नोबल गैस या मेटलॉइड्स भी होते हैं। अब जो भी हमारे पास नॉन मेटल्स बचे कुछ हैं उनमें ज़्यादातर तो आपको पता है गैस स्टेट में पाए जाते हैं, तो इसलिए यहाँ पे इनका जनरली हम इनको हार्ड तो नहीं बोल सकते। बट डायमंड एक एक्सेप्शनल केस आप फिर से जानते हैं, जो कि है तो एक नॉन मेटल पर वो बहुत ज़्यादा हार्ड है, एक्चुअली हार्डेस्ट सब्सटेंस नोन है। दुनिया में जितने भी सब्सटेंसेस हमारे पास नोन है उनमें ये हार्डेस्ट है, नेचुरल वाला, है ना। ऑल्दो ग्रेफीन, मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी, आ, मैंने हम मेरी जो नई गाड़ी है मैंने उसके ऊपर इसकी लेयर लगवाई थी ग्रेफीन की, क्योंकि ग्रेफीन जो होता है वो डायमंड से भी ज़्यादा हार्ड होता है। हम कार्बन कंपाउंड में इसके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे, बट नेचुरली अकरिंग अगर बात करें वो आर्टिफिशियली बनाया गया इंसानों के द्वारा, but diamond naturally hardest substance known है, ठीक है ना। इसके बाद अब ये मुझे लगता है पढ़ाने की जरूरत नहीं है, मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट, ये ऑब्वियस हो जाता है कि अगर ये हार्ड है तो इनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी हाई जो है वो रहेगा। तो ये हमारे पास अभी तक हुई फिजिकल प्रॉपर्टीज। अब उन फिजिकल प्रॉपर्टीज के हिसाब से यहाँ पे एक सवाल आ रहा है। पहला, एक ऐसा लिक्विड, एक ऐसा मेटल बताना है जो रूम टेम्परेचर पे लिक्विड है, आपको पता है मरकरी है। एक ऐसा जिसको चाकू से हम आसानी से काट सके, तो आंसर है सोडियम है, पोटेशियम है। आपने बहुत वीडियोस देखी होंगी, स्कूल में भी आप इसका इस्तेमाल करोगे, लेकिन इतना सॉफ्ट होता है कि आप इसे मक्खन, जैसे मक्खन चाकू से कट सकता है, आप इसे भी काट सकते हो। बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट है, तो आंसर है कॉपर या फिर silver. Poor conductor of heat है, तो आंसर है लेड या फिर मरकरी, ये पुअर कंडक्टर ऑफ हीट में कंसीडर होते हैं, ठीक है। अब यहाँ से <clears throat> हमारे पास केमिकल प्रॉपर्टीज आने वाली हैं। अभी तक हम जो प्रॉपर्टीज पढ़ रहे थे वो फिजिकल थी, कोई केमिकल रिएक्शन नहीं, देख के, छू के, महसूस करके हमने पता लगाया। अब हम लोग आएंगे फिजिकल प्रॉपर्टीज, ओ केमिकल प्रॉपर्टीज पर, जहाँ पे हमें रिएक्शन करानी होगी। तो सबसे पहली केमिकल प्रॉपर्टी आती है और वो आती है रिएक्शन विद ऑक्सीजन। अब ये जो प्रॉपर्टी है, जहाँ तक मुझे याद है हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि मेटल जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होते हैं तो ये ऑब्वियस है कि मेटल ऑक्साइड बनाते हैं। हम लोगों ने first chapter chemical reaction and equation में मैग्नीशियम का केस स्टडी भी किया था, जहाँ पे मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट हुआ था और उसने मेटल के ऑक्साइड बनाए थे। और ये मैं आपको एसिड बेसिस एंड सॉल्ट में बता चुका हूँ कि इनके जो ऑक्साइड्स होते हैं वो <clears throat> basic होते हैं। बाकी आओ एक बार इनके ऊपर बात भी कर लेते हैं। जैसे कि अगर मेरे पास सोडियम है, अब अगर मैं सोडियम को जलाता हूँ, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाता हूँ तो Na2O बनता है। सोडियम को जलाता हूँ, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता हूँ तो सोडियम ऑक्साइड बन जाता है। और ये सोडियम ऑक्साइड बेसिक नेचर का होता है। कैसे, मैं अभी आपको बताऊंगा। बट वहीं पे अगर ऐसे ही मैं पोटेशियम को <clears throat> पानी में डाल दूं तो पोटेशियम ऑक्साइड बन जाएगा। अगेन ये दोनों हैं तो ऑक्साइड, लेकिन ये पानी में जाने के बाद बेस फॉर्म करते हैं। क्या जगह है हमारे पास? नहीं, तो यहीं पे कर लेते हैं। अब मान लो मैं Na2O को पानी में डाल दूं तो Na2O पानी में जाने के बाद बनाएगा NaOH। ठीक है, हाइड्रोजन गैस बनाएगा भी, उस पर ध्यान ना देते हुए क्या बनाएगा, NaOH। अब NaOH हम सब जानते हैं कि एक बेस है, इसलिए मेटल के ऑक्साइड्स को बेसिक ऑक्साइड कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये जब खुद बनते हैं और इन्हें पानी में डाल दिया जाए तो ये बेस फॉर्म करते हैं। ठीक है जी। और वहीं पे जो पोटेशियम ऑक्साइड है, जो पोटेशियम ऑक्साइड है ये भी पानी में अगर जाएगा तो ये पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, और ये दोनों ही काफ़ी अच्छे बेस हैं, इसको तो आप काफ़ी जानते भी हो। तो इसका मतलब होगा कि जो मेटल के ऑक्साइड्स होते हैं वो बेसिक नेचर के होते हैं जनरली। देखो जनरली केमिस्ट्री में हमेशा लगा होगा, चाहे हम लगाएं चाहे ना लगाएं, आपको पता होना चाहिए ये जनरली शब्द हमेशा रहेगा, क्योंकि केमिस्ट्री में बहुत सारे एक्सेप्शनल केसेस भी होते हैं। अब यहाँ पे देखो लिखा भी हुआ है कि generally all metal oxides are basic, that means they react with water to form bases, और यहाँ मैंने आपको ये दिखा भी दिया। ठीक है जी। अब इसके बाद आते हैं हमारे पास कि एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स क्या होता है। तो ऐसे ऑक्साइड्स जो एसिडिक बिहेवियर भी दिखाते हैं और बेसिक बिहेवियर भी दिखाते हैं, जैसे कि जिंक का ऑक्साइड और एल्यूमिनियम का oxide which is Al2O3। ये ऑक्साइड्स एम्फोटेरिक होते हैं। सर ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड क्या होता है? ऐसे ऑक्साइड जो एसिडिक और बेसिक दोनों बिहेवियर दिखाएं, बट कैसे? सर मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो है Al2O3 ये एसिडिक बिहेवियर भी कैसे दिखा सकता है और बेसिक बिहेवियर भी कैसे दिखा सकता है। देखो अगर मैं इसको एसिड के साथ रिएक्ट कराऊं तो ये क्या बनाता है, AlCl3 जो कि एक सॉल्ट है, और बदले में बनाता है ये पानी। तो हम सब दुनिया जानती है कि HCl एक एसिड है। अब एसिड के साथ कौन है जो रिएक्ट होके सॉल्ट और वाटर बना रहा है, तो आंसर है बेस। यानी कि यहाँ पे A L two O three अपना बेसिक ऑक्साइड शो कर रहा है और इसे करना भी चाहिए था क्योंकि ये मेटल का ऑक्साइड है और मेटल के ऑक्साइड बेसिक होते हैं। लेकिन हमने इसको जब बेस के साथ रिएक्ट करवाया, जब हमने एल्यूमिनियम ऑक्साइड को ही जब हमने एल्यूमिनियम ऑक्साइड को ही बेस के साथ यानी कि NaOH के साथ जब रिएक्ट करवाया तो हमें बड़ी हैरान कर देने वाली एक चीज़ दिखी, और वो क्या थी कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड NaOH के साथ रिएक्ट होके भी NaAlO2 यानी कि NaAlO2 यानी कि सोडियम एल्यूमिनेट नाम का एक सॉल्ट बना रहा था और यहाँ पे वाटर बना रहा था। अब हम सब अगेन जानते हैं कि NaOH एक बेस है और बेस के साथ ये रिएक्ट होके सॉल्ट और वाटर बना रहा है, जो कि दोबारा से शो करता है कि इसका नेचर एसिडिक है। यानी एक रिएक्शन में एसिड के सामने ये बेस बन गया और एक में ये बेस के सामने एसिड बन गया, जिसका मतलब है कि ये दोनों बिहेवियर शो करता है। And that is why, and similarly zinc oxide भी, इन्हें एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स कहा जाता है। तो ये तो हुआ कि मेटल जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होते हैं तो क्या होता है। अब आप सोच रहे हो कि नॉन मेटल्स का क्या। अब बड़ी हैरान कर देने वाली बात है, अगर आप अपनी NCERT खोलोगे तो नॉन मेटल्स की केमिकल प्रॉपर्टी हमें ये चैप्टर पढ़ने को बोला ही नहीं गया है, बट इसके ऊपर सवाल आते हैं, खासकर पहली प्रॉपर्टी के ऊपर। तो यहाँ पे मैं वो करवा रहा हूँ कि जब नॉन मेटल रिएक्ट होते हैं ऑक्सीजन के साथ तो ये ऑब्वियस है कि ये नॉन मेटल ऑक्साइड बनाते हैं, ये बनाते हैं नॉन मेटल ऑक्साइड, और ये non metal oxide acidic nature के होते हैं, यानी उल्टा होता है। जैसे मेटल के ऑक्साइड्स बेसिक नेचर के थे, वैसे ही नॉन मेटल के जो ऑक्साइड्स होते हैं ये एसिडिक नेचर के होते हैं। अगेन एग्जांपल के तौर पे सल्फर एक नॉन मेटल है। अब सल्फर पानी में ऑक्सीजन से रिएक्ट होके सल्फर डाइऑक्साइड बनाता है। अब अगर मैं इसी सल्फर डाइऑक्साइड को पानी में डाल दूं, अगर मैं इसी सल्फर डाइऑक्साइड को पानी में डाल दूं, अगेन H2SO3 नाम का एसिड भी बनता है, बट अगर एक्सेस अमाउंट में डाल दूं तो H2SO4 नाम का एसिड भी बन जाएगा। अभी के लिए आप H2SO4 को जानते हो तो वो वाली बात कर लेते हैं। तो क्या इसने पानी में जाने के बाद एसिड बनाया, क्या इसके ऑक्साइड ने पानी में जाने के बाद एसिड बनाया? तो आंसर है येस। दैट इज वाई सारे के सारे नॉन मेटल के जनरली ऑक्साइड्स एसिडिक होते हैं। तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस है। अब ये मैं क्यों करवा रहा हूँ आपको, because NCERT में ही आप चेक करना, आपकी एक्सरसाइज में एक सवाल है कि प्रत्यूष नाम के एक बच्चे ने सल्फर पाउडर लिया, उसको गर्म किया, ऑक्साइड गैस बनी, लिटमस पेपर में कौन सा चेंज आएगा, तो ऐसे करके एक सवाल है। तो लेकिन NCERT कहती है कि हमें सिर्फ मेटल्स की केमिकल प्रॉपर्टी पढ़नी है, तो ये आपको पता होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। एंड दैट इज़ वाई यहाँ पे आती है हमारे पास केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल में हमने नॉन मेटल को भी थोड़ा सा पढ़ लिया, ठीक है जी।
चलिए अब आगे बात करते हैं कि why some metals like sodium and potassium are kept under kerosene oil और अंडर ऑयल। अब सवाल उठता है कि मेटल्स को हम लोग केरोसिन ऑयल या ऑयल में क्यों डुबा के रखते हैं, खासकर किसी भी मेटल को नहीं, अब लोहे को थोड़ी ना डुबा के रखते हैं, सोडियम और पोटेशियम जैसे मेटल को ही क्यों डुबा के रखते हैं। हम सब जानते हैं कि ऑक्सीजन से आपका जो रिएक्शन है ये इस पे भी डिपेंड करता है कि आप खुद कितने रिएक्टिव हो। अब अगर मैं एक टेबल पे गोल्ड रख दूं और एक टेबल पे सिल्वर रख दूं और एक टेबल पे आयरन रख दूं, तो आपको सबको पता है कि सबसे ज़्यादा जल्दी इन तीनों में जो ऑक्सीजन से रिएक्ट होगा वो आयरन होगा और सबसे कम जो होगा वो गोल्ड होगा, लगभग होगा ही नहीं गोल्ड। तो, तो कहने का मतलब ये है कि मेटल्स के साथ ऑक्सीजन अगर रिएक्ट होता है तो मेटल ऑक्साइड बनाता है जो कि बेसिक होता है। बट इससे बड़ा सवाल तो ये है कि क्या वो रिएक्ट हो भी रहा है या नहीं भी हो रहा है, बिकॉज बहुत सारे केसेस में वो रिएक्ट नहीं भी होते हैं। और जब कोई मेटल बहुत ज़्यादा हाईली रिएक्टिव होता है, जब कोई मेटल बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है, उसके साथ तो रिएक्शन इतने विगरस होते हैं कि बाहर सोडियम, जैसे सोडियम, सोडियम और पोटेशियम बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है, बाहर सोडियम और पोटेशियम पड़ा भी रहेगा ना, यहाँ पे टेबल पड़ा भी रहेगा तो भी वो ऑक्सीजन से रिएक्ट हो जाएगा और ऑक्साइड बनाएगा और ख़राब हो जाएगा। तो हमारे हाईली रिएक्टिव मेटल जैसे कि सोडियम और पोटेशियम किसी के साथ रिएक्ट ना हो, किसी के साथ रिएक्ट ना हो, इसलिए खासकर ऑक्सीजन के साथ हमने इनको ऑयल में डुबा दिया, क्योंकि आपको पता है ऑयल के अंदर मॉइस्चर और ऑक्सीजन नहीं जा सकती है, तो हमने इसको ऑयल में डुबा के रखा हुआ है, है ना भाई। आंसर आप देख सकते हैं, reactivity of metal with oxygen depends on the reactivity of metal itself, है ना, या फिर एफिनिटी यानी कि कितना प्यार आप कर रहे हो ऑक्सीजन से। और आप सब जानते हैं कि metals like sodium and potassium reacts with air vigorously because they are highly reactive and hence when kept under oil there will be no supply of oxygen. अब अगर अंदर ऑक्सीजन नहीं होगी तो उनकी रिएक्शन जो है वो एक प्रकार से बच जाएगी, समझ गए। तो इसलिए हम इन्हें कैरोसिन ऑयल में डुबा के रखते हैं ताकि ये रिएक्ट ना हो जाए एयर के साथ और ऑक्साइड ना फॉर्म कर दे और ख़राब ना हो जाए बेसिकली, क्योंकि अगर सोडियम ऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया तो हमारे किसी भी काम के लायक वो नहीं बचेगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमारी सेकंड रिएक्शन आज हम पढ़ते हैं, और अब हम सिर्फ मेटल्स की रिएक्शन ही पढ़ने वाले हैं बेसिकली। तो आती है रिएक्शन विद एसिड्स। अब मैं यहाँ पे ज़्यादा समय नहीं गवाऊंगा क्योंकि रिएक्शन विद एसिड्स हम लोगों ने, अगर आपको याद हो तो, अ, एसिड बेसिस एंड सॉल्ट में पढ़ा हुआ है, ये दोबारा आ रही है। बस वहाँ पे हम एसिड्स की प्रॉपर्टीज पढ़ रहे थे, यहाँ पे मेटल की, लेकिन अब रिएक्शन तो सेम ही होगी ना, रिएक्शन तो सेम ही होगी। तो सबसे पहले अगर मैं याद दिलाऊं तो मेटल्स जो हैं वो मोस्टली सारे एसिड्स के साथ रिएक्ट होके सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस बनाते हैं। बस आपको याद होना चाहिए कि कुछ मेटल्स हैं जो रिएक्ट नहीं होते हैं, जैसे कि जो लेस रिएक्टिव मेटल्स, जैसे कि कॉपर है, सिल्वर है, गोल्ड है, प्लैटिनम है एटसेट्रा। ऐसे कुछ दो चार और मेटल्स हैं जो नहीं रिएक्ट होते किसके साथ, एसिड्स के साथ। बाकी सारे लगभग एसिड्स के साथ रिएक्ट होकर सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस बनाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगेन मैं यहाँ पे ज़्यादा एफर्ट नहीं मार रहा क्योंकि ये रिएक्शन हम लोग एसिड बेसिस एंड सॉल्ट में पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे अगर मैं जिंक नाम का मेटल लेता हूँ और मैं उसके अंदर एच टू एस ओ फोर डाल देता हूँ तो यहाँ पे हमें जिंक सल्फेट मिलता है और बदले में हाइड्रोजन गैस मिल जाती है ना, क्योंकि जब भी मेटल एसिड के साथ रिएक्ट होते हैं तो सॉल्ट और हाइड्रोजन बनाते हैं। सिमिलरली अगर मेरे पास मैग्नीशियम है और मैंने लिया है मान लो एच सी एल, तो मुझे एक सॉल्ट मिलेगा एम जी सी एल टू और साथ में हाइड्रोजन गैस जो है वो बाहर आ जाएगी। अब यहाँ पे आपको याद करना है एक एक्सेप्शनल केस जो आपको उस चैप्टर में पढ़ाया गया था, और वो क्या था अगर आपको याद हो कि विद एच एन ओ थ्री, यानी एच एन ओ थ्री एक एक्सेप्शनल केस था अगर आपको याद हो। दुनिया के सारे एसिड्स के साथ मेटल रिएक्ट होकर हाइड्रोजन बनाता है, लेकिन याद करेंगे एच एन ओ थ्री के साथ with H N O three metals form salt. Salt तो बनाएंगे लेकिन साथ में बनाएंगे वाटर, साथ में क्या बनाएंगे वाटर, यानी कि with H N O three metals form salt and water but not hydrogen, but not hydrogen. यानी कि हमारे पास अगर एच एन ओ थ्री है, अगर हमारे पास एच एन ओ थ्री है, अगर हमारे पास एच एन ओ थ्री है तो एच एन ओ थ्री के साथ ये रिएक्ट होके वाटर फॉर्म करते हैं इंस्टेड ऑफ हाइड्रोजन। हाइड्रोजन क्यों नहीं बनाते? अगर किसी को याद है तो टाइम स्टैम्प देख लो, कमेंट सेक्शन पे आंसर दो कि आपके हिसाब से क्या रीजन था कि सारे एसिड हाइड्रोजन गैस बनाते थे लेकिन एच एन ओ थ्री नहीं बनाता था। जल्दी बताओ इसका रीजन क्या है, वरना मैं तो लिख ही रहा हूं यहाँ पे, ठीक है ना, जल्दी बताओ। This is because, this is because, जल्दी बताओ क्या रीजन है भाई। आई होप आपने कमेंट सेक्शन पे अभी तक लिख दिया होगा। This is because H N O three is a very good oxy, याद आया, डाइजिंग एजेंट। याद करेंगे कि एक्चुअली एच एन ओ थ्री बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, जिसकी वजह से वो हाइड्रोजन तो बनाता है, याद करो, जिसकी वजह से वो हाइड्रोजन को डिस्प्लेस तो करता है, हाइड्रोजन को फॉर्म तो करता है, लेकिन वो हाइड्रोजन को ऑक्सीडाइज कर देता है और एच टू को ऑक्सीडाइज करके वो कन्वर्ट कर देता है एच टू ओ में, जिसकी वजह से एक्चुअली में हाइड्रोजन गैस जो है वो बनती है, लेकिन वो ऑक्सीडाइज होकर वापस से वाटर में कन्वर्ट हो जाती है। लेकिन याद भी करना है कि दो मेटल्स ऐसे होते हैं जैसे कि मैग्नीशियम और एक्सेप्ट, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्योंकि यहाँ पे काफी सारे एक्सेप्शनल केस आ गए, एक्सेप्ट मैग्नीशियम मैंगनीज, है ना। ये कुछ ऐसे मेटल्स हैं, कैल्शियम भी है, ये कुछ ऐसे मेटल्स हैं जो एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्ट होकर हाइड्रोजन बना देंगे, लेकिन बाकी सारे मेटल्स हाइड्रोजन नहीं बना पाते। एक्चुअली हाइड्रोजन बनती है लेकिन वो हाइड्रोजन ऑक्सीडाइज होकर वाटर में कन्वर्ट होती है। तो समरी क्या है, तीन यहाँ पे बात आई। समरी है, मेटल रिएक्ट होंगे एसिड के साथ, हाइड्रोजन बनाएंगे सिवाय इन मेटल्स के, ओके। H N O three hydrogen नहीं बनाएगा, पानी बनाएगा, ओके। लेकिन H N O three magnesium और मैंगनीज जैसे मेटल के साथ रिएक्ट होकर हाइड्रोजन ही बनाएगा। तो ये तीन बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी होंगी। इसके बाद हमारी जो तीसरी केमिकल प्रॉपर्टी आती है वो भी आप लोग पहले से ही जानते हो, और है metals with other metal salts. अरे यार देखो, मैं एक मेटल जब दूसरे मेटल सॉल्ट के साथ रिएक्ट होता है, पहली बात तो इस रिएक्शन को प्यार से हम लोग डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं। पहली बात तो इस रिएक्शन को प्यार से जो नाम दिया जाता है वो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, है ना। तो this reaction is known as displacement reaction basically. तो अब इस रिएक्शन पे ज़्यादा एफर्ट, ये इकलौती ऐसी रिएक्शन है जो हर एक बच्चे को रटी हुई है। रिएक्टिविटी सीरीज अगर आपको याद हो, है ना, जिसमें हमारे पास जिंक है और जिंक के अंदर मैंने कॉपर सल्फेट डाला, सबको पता है क्या होगा। क्या जिंक कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव होता है? तो आंसर है हाँ, हमने रिएक्टिविटी सीरीज याद की हुई है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन में। And zinc is more reactive than copper. Reactivity series याद है जिसको नहीं है, जो अब देखो वैसे तो ऐसा होता होना तो नहीं चाहिए कि अगर आपको केमिकल रिएक्शन इक्वेशन नहीं आता और आप मेटल से नॉन मेटल पे आ गए तो ये सही तरीका नहीं है, क्योंकि सारे चैप्टर्स में कुछ ना कुछ कनेक्शंस हैं, बहुत ज़्यादा नहीं बट थोड़े बहुत हैं। लेकिन फिर भी अगर कोई बच्चा ऐसा है जिसको रिएक्टिविटी सीरीज़ के बारे में ही नहीं पता है तो मैं यहाँ पे दो मिनट ज़्यादा लगा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। रिएक्टिविटी सीरीज़ पहली बात तो है क्या चीज़, देखो हमने क्या किया, दुनिया के जितने भी मेटल्स हैं, दुनिया के जितने भी मेटल्स हैं उन सारे मेटल्स को हमने एक सीरीज़ में लगा दिया, एक सीरीज़ में लगा दिया जिसमें उन्हें हमने उनको डिक्रीजिंग ऑर्डर में रखा, यानी सबसे ऊपर जो आएगा उसकी रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा होगी और सबसे नीचे जो आएगा उसकी रिएक्टिविटी सबसे कम होगी। जैसे कि हाइड्रोजन और कॉपर ऊपर नीचे आपको कहीं कहीं जगहों पे देखने को मिलेंगे, तो इतना चलता है। अरे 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 ये थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है कभी कभार, बट फिर भी रिएक्टिविटी सीरीज क्या है हमारे पास, potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, hydrogen, copper, अपना सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम। तो ये हमारे पास रिएक्टिविटी सीरीज है। अब इसके हिसाब से जो पोटेशियम है वो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है और प्लैट जैसे जैसे हम नीचे आएंगे रिएक्टिविटी कम होती चली जाएगी, है ना। ये होती है रिएक्टिविटी सीरीज। तो सबसे कम रिएक्टिव हो गया पोटेशियम, सबसे ज़्यादा रिएक्टिव हो गया, ओ सॉरी, सबसे कम रिएक्टिव हो गया प्लैटिनम, सबसे ज़्यादा हो गया पोटेशियम। मैंने वहाँ पे भी बताया था कि आप अब ये मत समझना कि दुनिया में सिर्फ इतने ही मेटल्स हैं। मैंने आपको ये बताया हमारे पास सत्तर पचहत्तर से भी ऊपर क्या है, मेटल्स हैं। अब सत्तर पचहत्तर से भी ऊपर मेटल्स होने के बावजूद भी हमने यहाँ पे गिने चुने मेटल्स क्यों लगा रखे, बिकॉज बाकी सारे मेटल्स आप में से अगेन 99% लोग कभी जीवन में देख भी नहीं पाएंगे। जैसे मुझे नहीं लगता कि आप अपने जीवन में कभी फॉस्फोरस देख पाओगे अनटिल अनलेस आप एक ऐसी कंपनी में, एक ऐसी फैक्ट्री में काम करते हो, ऐसी फील्ड में काम करते हो जहाँ पे फ्रांशियम की ज़रूरत है। मतलब नहीं, जैसे अगर मैं बोलूँ आप में से बहुत सारे तो ये सारे मेटल्स भी नहीं देख पाएंगे, शायद आप में से पचास परसेंट से ज़्यादा जनता कभी पोटेशियम ही नहीं देख पाएगी। क्यों देखेगी? मतलब गोल्ड सबने देखा है, घरों में होता है, सिल्वर देखा है, कहीं घर में प्लैटिनम की ज्वेलरी पहनते हैं, कॉपर सबके घर में है, आयरन सबके घर में है, बट बाकी और ये तो फिर भी हम लोगों को देखने के चांसेस हैं, बाकी सारे मेटल्स जो इस सीरीज में है भी नहीं वो तो शायद कभी आप देख भी नहीं पाओगे। रदरफोर्डियम, फ्रांशियम, यूरेनियम, बहुत कम चांस है कि आप अपने सामने उन्हें देख पाओ, तो यूज़ करना तो बहुत दूर की बात है। इसलिए रिएक्टिविटी सीरीज में काम के मेटल्स हमने डाले। अब जिंक जो होता है वो कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव होता है, अगर ज़्यादा रिएक्टिव होगा तो जिंक जो है वो कॉपर को अपनी जगह से हटा देगा और खुद बैठ जाएगा, और क्या बन जाएगा, जिंक सल्फेट, और बदले में कौन बाहर आ जाएगा, कॉपर। बिल्कुल इसी प्रकार से मान लो अगर मैंने सोडियम ले रखा है और यहाँ पे मेरे पास F E S O four है, तो सोडियम जो है वो एफ ई को हटा देगा, बना देगा N A two S O four plus में जो है एफ ई बाहर आ जाएगा, ठीक है जी। और वहीं पे अगर मान लो मेरे पास यहाँ पे एफ ई है और एफ ई के सामने Z N C L two है, तो क्या F E Z N C L two में जेड एन को हटा पाएगा? तो आंसर है नहीं, क्योंकि जो एफ ई होता है वो जेड एन से आप देख सकते हो कम रिएक्टिव है, है ना, तो एफ ई जेड एन को डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा और यहाँ F E C L two नहीं बन पाएगा, मतलब कुछ होगा ही नहीं, नो रिएक्शन बेसिकली यहाँ पे होगी, क्योंकि, क्योंकि जो एफ ई है वो जेड एन से लेस रिएक्टिव है और वो उसको अपनी जगह से हटा नहीं पाएगा। ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, मतलब आप में से बहुत सारे बच्चों ने इसको स्किप भी किया हो सकता है, क्योंकि ये हम बहुत अच्छे से पिछले चैप्टर में, पिछले से पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं, आपने भी पढ़ रखा होगा। तो ये है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन और कुछ भी नहीं है, ठीक है जी। इसके बाद आखिरी प्रॉपर्टी पे चलते हैं, आखिरी केमिकल प्रॉपर्टी और सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, और वो है reaction with between metals and non metal. Actually reaction between metals and non metals, यानी मेटल्स और नॉन मेटल्स आपस में जब रिएक्ट होंगे, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स आपस में जब रिएक्ट होंगे तो क्या होगा, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स आपस में जब रिएक्ट होंगे तो क्या होगा। अब देखो, इस रिएक्शन को अपने आप में समझने के लिए हमें बहुत सारी चीजें पहले पढ़नी होंगी। आप सीधा नहीं पढ़ सकते कि मेटल्स और नॉन मेटल्स आपस में कैसे रिएक्ट होंगे, यानी हमें कम से कम पंद्रह बीस मिनट इसको समझने में लगेंगे कि मेटल्स और नॉन मेटल्स आपस में कैसे रिएक्ट होते हैं, और ये इस चैप्टर की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ों में से एक भी है।
अब अगर मैं आपसे अभी तक जितना भी लेक्चर हो गया, जितना भी लेक्चर आपने देख लिया, बीच में एक्सपेरिमेंट्स भी आए हैं, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, बड़ा प्यारा सवाल है। सवाल ये है कि आप लोगों के हिसाब से अगर मैं अभी पूछूं एट प्रेजेंट कि मेटल्स क्या हैं, तो आप क्या बोलोगे कि मेटल्स क्या हैं? तो आंसर है, I hope आप सब बोलोगे कि मेटल्स का मतलब है जो मेलिएबल हो, डक्टाइल हो, सोनोरस हो, गुड कंडक्टर ऑफ हीट हो, इलेक्ट्रिसिटी हो, ना, शायद ये बोलोगे। और सच बोलूं तो यही मेटल्स की परिभाषा हम लोगों को बचपन में ही पढ़ाई गई है। बट अगर आप ये चैप्टर पहली बार पढ़ रहे हो तो आज के बाद आपके लिए मेटल्स की परिभाषा बदल जाएगी, नॉन मेटल्स की परिभाषा बदल जाएगी। और जो ये चैप्टर पहले पढ़ चुका है, यहाँ पे वो एक बार और पढ़ने आया या रिवीजन करने आया है, वो जानता है कि एक्चुअली में मेटल्स और नॉन मेटल की परिभाषा क्या है। तो यहाँ पे आज मैं आपको मेटल की एक न्यू डेफिनेशन देता हूँ। तो नई परिभाषा के हिसाब से मेटल्स क्या होते हैं? तो elements which donate electrons to form cations. ऐसे कोई भी एलिमेंट जो इलेक्ट्रॉन देते हैं ताकि वो कैटायन बन जाए, उन्हें हम कहते हैं मेटल। अभी मैं आपको एग्जांपल दूंगा। और वहीं पे हमारे पास आते हैं नॉन मेटल्स। नॉन मेटल्स क्या होते हैं? तो नॉन मेटल्स होते हैं एलिमेंट्स, एलिमेंट्स विच एक्सेप्ट कह लो या गेन कह लो, विच एक्सेप्ट और गेन इलेक्ट्रॉन्स टू फॉर्म या and form, to form, to form anions. अब आपको ये परिभाषा हो सकता है समझ में ना आई हो, लेकिन एग्जाम्पल दूंगा तो आ जाएगी। और कुछ बच्चों ने ये परिभाषा हो सकता है एट्थ नाइन्थ में पढ़ रखी हो। मेटल्स की एक्चुअल डेफिनेशन क्या होती है? <clears throat> एक्चुअली मेटल्स वो होते हैं जो अपने आप को स्टेबल करने के लिए इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करते हैं। जैसे कि सोडियम, <clears throat> शायद आप जानते हो कि सोडियम के पास 11 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, हमने नाइन्थ में पढ़ रखा है, और इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गई 281। अब ये खुश तो नहीं है, ये चाहता है इसके आउटर मोस्ट में 8 इलेक्ट्रॉन हो जाए, है ना, तो ये एक इलेक्ट्रॉन दे देगा। अब हमने ये भी नाइन्थ में पढ़ा है कि जब कोई इलेक्ट्रॉन देता है <clears throat> तो उस पर चार्ज प्लस आ जाता है और वो कैटायन बन जाता है। जैसे इसने अपना एक इलेक्ट्रॉन दिया, अब ये 2 8 हो गया, यानी ये खुश हो गया, यानी कि ये बन गया है एक प्रकार से कैटायन, और ये एक मेटल कहलाया जाएगा क्योंकि अपने आप को स्टेबल करने के लिए ये इलेक्ट्रॉन्स डोनेट कर रहा है। और जो इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करते हैं, जिनके ऊपर कैटायन बनता है, जिनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, उन्हें हम मेटल्स कहते हैं। आओ एक और एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे आपको दूं, जैसे कि कैल्शियम।
अब कैल्शियम जो होता है उसके पास 20 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जिसके हिसाब से इसकी कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी 2882। अब कैल्शियम को भी अगर खुश होना है तो अपने दो इलेक्ट्रॉन निकालने पड़ेंगे, तो कैल्शियम प्लस टू बन जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाएंगे और ये बन जाएगा 288, ये बन जाएगा 288, यानी कि इसके आउटर मोस्ट में 8 हो गए। लेकिन अभी हमारा जो फोकस है वो ये है कि कैल्शियम ने अपने आप को खुश करने के लिए इलेक्ट्रॉन डोनेट किए, कैटायन बनाया, प्लस चार्ज आया, जिसकी वजह से कैल्शियम भी एक मेटल है। वहीं पे अगर मैं नॉन मेटल के आपको एग्जाम्पल दूं, एग्जाम्पल के लिए क्लोरीन, क्लोरीन के पास 17 यानी कि 17 इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो 287। अब क्लोरीन को अगर खुश होना है तो एक इलेक्ट्रॉन लेना पड़ेगा, याद करेंगे नाइन्थ क्लास, और अपने आप को ये सी एल माइनस बना लेगा, तो इसने अपने आप को बनाया एनायन। और दूसरी बात, इसने एक इलेक्ट्रॉन लिया अपने आप को खुश करने के लिए, अब इसके आउटर मोस्ट में 8 इलेक्ट्रॉन हो गए और ये खुश हो गया। वहीं पे अगर मैं बात करूं ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन होता है 2 6, इसके आउटर मोस्ट में 6 इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ये दो इलेक्ट्रॉन लेगा अपने आप को खुश करने के लिए। अगर ये दो इलेक्ट्रॉन लेगा, ओ माइनस टू बना देगा, तो बेसिकली ये बन जाएगा 2 8, ये बन जाएगा 2 8। तो एज अ रिजल्ट इसने अपने अंदर दो इलेक्ट्रॉन ले लिए और ये बन गया 2 8। The point is, the only point is कि नॉन मेटल्स कौन जो इलेक्ट्रॉन लेके अपने आउटर मोस्ट शेल को भरते हैं, एनायंस बनाते हैं जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते हैं, और मेटल्स कौन जो इलेक्ट्रॉन देते हैं और अपना आउटर मोस्ट शेल पूरा भरते हैं, कैटायन बनाते हैं जो इलेक्ट्रॉन लूज करते हैं, उनको हम मेटल्स कहते हैं। अब आप कोई देखो, अगेन इसमें भी एक्सेप्शनल केसेस हैं, मैंने आपको बताया केमिस्ट्री में हमेशा से रहते हैं, बट मोस्टली सारे मेटल्स इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं और मोस्टली सारे नॉन मेटल्स इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं। अब आप सोचो, ध्यान लगाओ, दिमाग लगाओ, जब भी कोई मेटल के सामने नॉन मेटल आएगा तो क्या होगा? तो जब भी मेटल के सामने नॉन मेटल आएगा, ये एक दूसरे को मेटल जो है वो इलेक्ट्रॉन दे देगा, नॉन मेटल जो है वो इलेक्ट्रॉन ले लेगा और इनके बीच में एक रिश्ता बन जाएगा, बॉन्ड बन जाएगा, जिसको आज हम आयनिक बॉन्ड नाम से भी जानने वाले हैं। यानी आप इतना रफली समझ लो कि होने क्या वाला है। हमारी हेडिंग क्या है कि मेटल्स नॉन मेटल्स आपस में जब रिएक्ट होते हैं तो क्या होता है। तो जब भी मेटल नॉन मेटल के साथ एक्चुअली में रिएक्ट होता है, एक बनाता है कैटायन, एक बनाता है एनायन, मतलब एक बनाएगा इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन देना चाहेगा, एक इलेक्ट्रॉन लेना चाहेगा। अब आप मान लो आपको पैसे की ज़रूरत है और मुझे पैसे देने हैं, है ना, तो ये कितना अच्छा रिश्ता है, आप ले लोगे मैं दे दूंगा, हमारे बीच में एक रिश्ता बन जाएगा, बॉन्ड बन जाएगा, जिसको हम लोग बोल देते हैं आगे जाके आयनिक बॉन्ड। तो मेटल और नॉन मेटल जब भी सामने आएंगे उनके बीच में इलेक्ट्रॉन का लेन देन होगा, मेटल इलेक्ट्रॉन देगा, नॉन मेटल ले लेगा और उनके बीच में एक रिश्ता बन जाएगा। उसी रिश्ते के ऊपर आज हम बात करने जा रहे हैं जिसको हम लोग कहने वाले हैं आयनिक बॉन्ड। तो सबसे पहले आपको आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ करनी होगी, आप इस वीडियो को यहीं पे पॉज कर लो, उसके बाद एक से अट्ठारह, जैसे मैं लिख रहा हूँ ये ग्यारह पे आता है, ये सत्रह पे आता है, ये आठ पे आता है, ये बीस पे आता है, और इसके हिसाब से इसकी कॉन्फ़िगरेशन कर रही है। तो एक से बीस या एक से अट्ठारह आपको एटॉमिक नंबर याद होने चाहिए, क्योंकि आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं लुईस डॉट स्ट्रक्चर, वो आपको समझ में नहीं आएगा। तो मेरी रिक्वेस्ट है जल्दी से आप वो कहीं ना कहीं इंटरनेट से, गूगल से, कहीं से भी एक से अट्ठारह, एक से बीस उसको रिवाइज कर लो, तभी आगे बढ़ेंगे। प्लीज़ इतना कर लो पहले, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। I hope आपने उसे गो थ्रू कर लिया है। अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे लुईस डॉट स्ट्रक्चर की। उसके बाद बात करते हैं कैसे मेटल्स और Non Metals आपस में रिएक्ट होते हैं। अब लुईस डॉट स्ट्रक्चर क्या है, एक बेसिक सा स्ट्रक्चर है, बहुत ईजी है। लुईस जी ने ये स्ट्रक्चर बनाए थे जिससे कि कंपाउंड्स के फॉर्मूले और उन उनकी जो बनावट है उसको समझना बहुत इजी हो गया था। अब ये लुईस डॉट स्ट्रक्चर होता क्या है, देखो सबसे पहली बात तो लुईस डॉट स्ट्रक्चर जी के स्ट्रक्चर के हिसाब से हमारे पास जो भी एलिमेंट होता है, हम उस एलिमेंट को आ, के जितने भी वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, I hope आपको याद हो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स का मतलब क्या होता है, कितने इलेक्ट्रॉन्स आपके लास्ट वाले शेल में बैठे हुए हैं उन्हें वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कहा जाता है। अब लुईस डॉट स्ट्रक्चर जी के हिसाब से जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं आपको उन्हें डॉट की फॉर्म में या फिर क्रॉस की फॉर्म में दिखाना है। जनरली हम लोग डॉट की फॉर्म में दिखाते हैं, but we can also use cross. मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि हमारे पास क्लोरीन होता है। अब क्लोरीन के पास आ, आपने याद कर लिया होगा कि सत्रह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर सेवनटीन होता है। उस हिसाब से हो गया ये टू एट सेवन, उस हिसाब से हो गया ये टू एट सेवन, ठीक है। अब क्योंकि इसके आउटर मोस्ट में सात इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी होते हैं, तो क्लोरीन के आउटर मोस्ट में अगर सात इलेक्ट्रॉन हैं तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, ये सात डॉट्स की फॉर्म में हमने इसका स्ट्रक्चर बनाया, इसको हम बोलते हैं लुईस डॉट स्ट्रक्चर, ठीक है ना। वहीं पे अगर मैं यहाँ पे एक और बना देता हूँ, let us suppose aluminium. अब एल्यूमिनियम के पास टोटल जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो थर्टीन होते हैं, उस हिसाब से ही हो जाएगा टू एट थ्री। तो एल्यूमिनियम के आसपास एक, दो, तीन, अब ऐसा कोई रूल नहीं है कि किधर कितने इलेक्ट्रॉन बनाने, बस थोड़ा सिमेट्रिक स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश करें आप, ठीक है। आप इधर एक तरफ दो और एक तरफ एक भी दिखा सकते थे, ऐसा कुछ नहीं है इसमें, वही मैं कह रहा हूँ, ऐसा कोई रूल वगैरह नहीं है। अब जैसे कि आर्गन की बात करें तो आर्गन के पास टोटल अट्ठारह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो के एल एम के हिसाब से टू एट एट हो जाएगा, तो एम के पास हमारे पास टोटल एट इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे। उस हिसाब से अगेन अगर मैं बात करूं तो आर्गन के पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ इलेक्ट्रॉन टोटल हो गए।
तो कुल मिला के हमारे पास आर्गन के आसपास एट इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे। ऐसे ही लास्ट अगर मैं आपको दिखाऊं लेट से लिथियम, तो लिथियम के पास टोटल तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसके हिसाब से हो गया टू वन। अब टू वन अगर हो गया तो लिथियम के पास हमारे एक इलेक्ट्रॉन आ जाएगा। समझ गए, डन है। तो ये बेसिकली हमारे पास पूरा एलिमेंट की कॉन्फ़िगरेशन और सॉरी लुईस डॉट स्ट्रक्चर हो जाएगा। तो कुछ नहीं करना, लुईस डॉट स्ट्रक्चर जी के हिसाब से जो भी आपके पास एलिमेंट्स हैं आपको उनके जितने भी वैलेंस इलेक्ट्रॉन हैं उनको बस लास्ट शेल में डॉट की फॉर्म में दिखा देना है, ठीक है। यहाँ मैंने गलती करी क्या? अच्छा, ओह, मेरे को ये एक डॉट लग रहा था और मैं कहा मैंने दो इलेक्ट्रॉन बना दिए, वो तो एल आई के ऊपर की डॉट है ना। तो अब यहाँ पे जैसे हम क्रॉस से दिखा देते हैं, ठीक है ना, मतलब क्रॉस से दिखा देते हैं तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इन्हें हम लुईस डॉट स्ट्रक्चर कहते हैं। लेकिन अब इस लुईस डॉट स्ट्रक्चर का हमें करना क्या है, हमें करना क्या है, मान लो हमें बोला गया सोडियम क्लोराइड, हमें बनाना है सोडियम क्लोराइड। अब सोडियम क्लोराइड होता क्या है भाई, इसमें सोडियम होता है तो सोडियम होता है और क्लोराइड मतलब क्लोरीन होता है, ठीक है जी। अब सोडियम कैस, सोडियम क्लोराइड कैसे बनता है, इसमें मेटल और नॉन मेटल आपस में कैसे रिएक्ट होते हैं ये समझेंगे आप। सोडियम के पास एक इलेक्ट्रॉन होता है, अभी हमने लुईस डॉट स्ट्रक्चर जी के हिसाब से समझा, और क्लोरीन के पास एक दो तीन चार पाँच छः और सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब आप सब जानते हैं कि सोडियम को एक इलेक्ट्रॉन देना है और वहीं पे क्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन लेना है। सोडियम को एक इलेक्ट्रॉन देना है और वहीं पे क्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन लेना है। तो सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन किसको दे देगा, क्लोरीन को। अगर सोडियम ने, अब सोडियम वैसे क्या था मैं हटा दूंगा ये, लेकिन टू एट वन था तो इसके आउटर मोस्ट में भी एक इलेक्ट्रॉन था। अब सोडियम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन दे दिया है, अगर सोडियम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन दे दिया है तो सोडियम बन जाएगा टू एट। तो इसके अब आउटर मोस्ट में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और इस पे प्लस चार्ज भी आ जाएगा। इस पे प्लस चार्ज क्यों आ जाएगा, क्योंकि इसने एक इलेक्ट्रॉन दिया है, जब कोई इलेक्ट्रॉन देता है तो चार्ज प्लस में आता है। अच्छा, अब क्योंकि Cl ने एक इलेक्ट्रॉन लिया है, उसके पास पहले कुल मिला के सात इलेक्ट्रॉन थे, अब उसके पास एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ हो गए। अब क्योंकि इसने एक इलेक्ट्रॉन लिया है तो इस पर चार्ज आ जाएगा माइनस। क्या हमारे फिजिक्स के हिसाब से ऑपोजिट चार्जेस एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं? तो आंसर है हाँ, प्लस चार्ज माइनस चार्ज को अट्रैक्ट कर लेता है। तो Na पे आ चुका है प्लस और Cl पे आ चुका है माइनस, तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट कर लेंगे और अट्रैक्ट करके बना देंगे ये NaCl, NaCl से चिपक जाएगा। तो बेसिकली ऐसा ही कुछ होता है जब भी मेटल्स और नॉन मेटल आपस में रिएक्ट होते हैं। मैं यहाँ पे अभी आपको एक और एग्जांपल कराने वाला हूँ, एक्चुअली मैं आपको अभी तीन दो और एग्जांपल कराने वाला हूँ, लेकिन ये एग्जांपल कराने से पहले ही मैं आपको बता दूं कि compound, compounds formed by transfer of electrons between metals and non-metals. Compounds formed by transfer of electrons between metals and non-metals is called, actually are called, are called ionic compounds. पहली बात तो ऐसे कंपाउंड्स जो मेटल और नॉन मेटल के बीच में बनते हैं इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर होने से। अब हुआ क्या, देखो मेट, मेटल को एक इलेक्ट्रॉन देना था और नॉन मेटल को एक इलेक्ट्रॉन लेना था, Cl को एक इलेक्ट्रॉन लेना था, सोडियम को एक इलेक्ट्रॉन देना था, तो ये आपस में रिएक्ट हो गए और इन्होंने क्या फॉर्म कर दिया, NaCl। बिल्कुल इसी प्रकार मान लो यहाँ हमारे पास आता है कैल्शियम ऑक्साइड। अब कैल्शियम ऑक्साइड के केस में क्या होता है, पहली बात तो कैल्शियम ऑक्साइड मतलब कैल्शियम और ऑक्सीजन। अब कैल्शियम के आउटर मोस्ट में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट में हमारे पास छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, अगेन लुईस डॉट स्ट्रक्चर। अब कैल्शियम को दो इलेक्ट्रॉन देने हैं और ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन लेने हैं, तो कैल्शियम अपने दोनों इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को दे देगा, ऑब्वियस है। अब अगर कैल्शियम अपने दोनों इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को दे देगा तो इसके दो इलेक्ट्रॉन देते इसका आउटर मोस्ट में उसकी तरह आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। लेकिन क्योंकि इसने दो इलेक्ट्रॉन दिए तो इस पर चार्ज क्या आ जाएगा, प्लस टू। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की बात करें तो एक दो तीन चार पाँच छः, और क्योंकि इसने दो इलेक्ट्रॉन ले लिए तो इस पे आ जाएगा कुछ इस प्रकार से माइनस टू। अब क्योंकि कैल्शियम पे प्लस टू आ चुका है और ऑक्सीजन पे माइनस टू आ चुका है, क्योंकि इन पे ऑपोजिट चार्ज आ गए तो एक दूसरे से अट्रैक्ट हो जाएंगे और अट्रैक्ट होके फिर से बना देंगे कैल्शियम ऑक्साइड। यानी ये भी एक आयनिक कंपाउंड है क्योंकि इसमें भी इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुए हैं from metal to non metal, और ऐसे कंपाउंड्स को हम आयनिक कंपाउंड्स और इनके बीच में जो बॉन्ड बनता है उसको हम आयनिक बॉन्ड नाम से भी बुला देते हैं। चलो फिलहाल आगे बढ़े अगर और थर्ड पे आए हम, एक और बड़ा इंटरेस्टिंग एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे लूँ और वो है लेट से पोटेशियम ऑक्साइड का। अब ये इंटरेस्टिंग एग्जांपल थोड़ा सा क्यों है, आओ जरा समझे। अब पोटेशियम के पास एक इलेक्ट्रॉन वैलेंस में होता है और ऑक्सीजन के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन छह होते हैं। अब क्या ऐसा कहना ठीक है कि पोटेशियम को तीन, अ, पोटेशियम को एक इलेक्ट्रॉन देना है लेकिन वहीं पे ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो क्या ऐसा कहना ठीक होगा कि पोटेशियम तो एक ही इलेक्ट्रॉन दे पाएगा इसको? अब अगर पोटेशियम इसको एक ही इलेक्ट्रॉन दे पाएगा तो क्या एक और पोटेशियम को आना पड़ेगा? क्या एक और पोटेशियम को आना पड़ेगा? तो आंसर है हाँ, एक और पोटेशियम आएगा और इसको, क्योंकि देखो अगर फॉर्मूला है पोटेशियम ऑक्साइड तो पोटेशियम और ऑक्सीजन के अलावा कोई और नहीं हो सकता।
लेकिन पोटेशियम तो एक ही इलेक्ट्रॉन देगा, ऑक्सीजन को दो चाहिए, तो दो पोटेशियम आएंगे और इलेक्ट्रॉन देंगे। अब, अब अगेन पोटेशियम के एक इलेक्ट्रॉन देते ही उसके आउटर मोस्ट में भी आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, लेकिन एक पोटेशियम ने एक इलेक्ट्रॉन दिया, समझ में आता है चार्ज प्लस है, बट क्योंकि यहाँ पे दो पोटेशियम इस्तेमाल हुए हैं तो के के नीचे टू आ जाएगा। सिमिलरली ऑक्सीजन की अगर बात करें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ऑक्सीजन पे चार्ज माइनस, जो कि ऑक्सीजन तो एक ही है और एक ही ऑक्सीजन दोनों माइनस इलेक्ट्रॉन लिए तो दोनों पे दो, दो इलेक्ट्रॉन लिए तो माइनस टू आ जाएगा। तो यहाँ पे के टू ओ नाम का कंपाउंड बन जाएगा। तो यानी इस तरीके से हम फॉर्मूला भी बना सकते हैं। ऑल्दो फॉर्मूला बनाने का हमारे पास एक बहुत आसान तरीका आया था, वो हमने क्रॉस मल्टीप्लाई नाइन्थ में किया था, बट ये एक तरीका है लुईस डॉट स्ट्रक्चर की मदद से हम कंपाउंड फॉर्मेशन को दिखा सकते हैं। तो ये जो बॉन्ड बन रहे हैं, जो कंपाउंड्स बन रहे हैं, पहली बात तो इन कंपाउंड्स को हम लोग कौन से कंपाउंड्स कहते हैं, आयनिक कंपाउंड्स कहते हैं। और इनके ऊपर अब हम बात करेंगे। जैसे मैं आयनिक कंपाउंड्स की प्रॉपर्टीज आपको पढ़ा दूंगा, अबे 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 अबे, जैसे ही मैं आपको आयनिक कंपाउंड्स की प्रॉपर्टीज पढ़ा दूंगा, हमारा इस चैप्टर का एक हाफ खत्म हो जाएगा। कोविड टाइम पे आ, सिर्फ इतना ही चैप्टर आया करता था आयनिक कंपाउंड्स तक, क्योंकि जो एक्सट्रैक्शन वाला हिस्सा था वो डिलीट कर दिया गया था, क्योंकि वो ट्वेल्थ में दोबारा से आता है। बट इस साल ये चैप्टर पूरा आ रहा है तो हम ऑब्वियस बात है पूरा पढ़ेंगे। और यहाँ पे आयनिक कंपाउंड के ऊपर कुछ यहाँ पे एक्सपेरिमेंट्स भी हम लोग देखेंगे। चलो सबसे पहले बात तो आयनिक कंपाउंड्स हम समझ गए क्या है। अब हमें बात करनी है properties of ionic compound, properties of ionic compounds, है ना। आयनिक कंपाउंड्स की प्रॉपर्टीज पढ़ने के बाद हम लोग चलेंगे मेटलर्जी पे, बड़ा ही प्यारा टॉपिक है। लेकिन पहले हमें क्या पढ़ना होगा, प्रॉपर्टीज आयनिक कंपाउंड की क्या है। आयनिक कंपाउंड समझ गए ना भाई। आयनिक कंपाउंड कौन से कंपाउंड हैं जो बनते हैं जब एक मेटल एक नॉन मेटल को इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करता है, तो एक कैटायन बनता है, एक एनायन बनता है, उनके बीच में एक अट्रैक्शन होती है, इसको हम आयनिक कंपाउंड कह देते हैं, ठीक है। अब आयनिक कंपाउंड की कुछ प्रॉपर्टीज हैं। सबसे पहली बात, हाई मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट। आपसे मैं एक सवाल पूछता हूं, जैसे ये मेरे पास नमक है, ठीक है, आपके हिसाब से कमेंट सेक्शन में आंसर देना, बहुत कम सवाल मैंने आपसे पूछे आज। आपके हिसाब से अगर मैं एक चम्मच में नमक रख के उसे पिघलाना चाहूं तो क्या घर पे नमक को पिघलाना पॉसिबल है? घर पे पिघलाने से मेरा कहने का मतलब क्या है, हमें घर के रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके उसे पिघलाना है, जो अक्सर घरों में होते हैं। हमारे अक्सर घरों में क्या होगा जिससे हम चीज़ों को पिघला सकते हैं, जैसे कि जैसे कि एलपीजी गैस, पीएनजी गैस हो सकता है, लकड़ी, कोयला, मुश्किल है कोयला हो बट हो सकता है, चारकोल, चारकोल हो सकता है आपके घर में। चारकोल और कोयले में बहुत फ़र्क होता है बेटा, है ना।
तो हो सकता है ये हो। और बस और क्या होगा, मतलब और क्या ही फ्यूल होगा आपके घर में। तो जनरली इन फ्यूल्स के पास इतना टेम्परेचर नहीं है कि ये हमारे घर में नमक को, यानी NaCl नमक आयनिक कंपाउंड है, इनको हम पिघला नहीं सकते क्योंकि इनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है। High melting point and boiling point क्यों, क्यों high melting point and boiling point? Because, because of presence of strong, because of presence of strong electrostatic, strong electrostatic force between cation and anion. देखो एनायन और कैटायन यानी ऑपोजिट चार्ज, इनके बीच में एक अट्रैक्टिव फोर्स है, इसको हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कहते हैं, पता होगा। और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स दुनिया की सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स होती है, दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स है nuclear force. Electrostatic force second strongest. अब ये इतनी स्ट्रॉन्गेस्ट है कि हम घर पे इसको आसानी से पिघला नहीं सकते। इसके लिए अगेन इंडस्ट्री, इंडस्ट्रीज चाहिए होती हैं, भट्टियां चाहिए होती हैं, मशीनरी चाहिए होती है, बहुत हाई टेम्परेचर चाहिए होता है, ये सब चाहिए होता है, ठीक है ना। सेकेंड, ये बड़ा ध्यान रखना है कि सॉल्यूबल इन वाटर, सारे आयनिक कंपाउंड्स पानी में सॉल्यूबल होते हैं, ठीक है जी। थर्ड और अगेन बहुत important property, crystalline solid. Crystalline solid ये जनरली क्रिस्टल की फॉर्म में होते हैं। जैसे नमक जो है छोटे छोटे, अगर आप उसको ध्यान से देखोगे, घर में भी होगा आपके, मैं क्या ही दिखाऊंगा आपको, लेकिन नमक जो होता है इसके छोटे छोटे क्रिस्टल्स की फॉर्म में होता है, है ना। जैसे ये, ये कभी एक सॉलिड फॉर्म में नहीं होता, मतलब सॉलिड मतलब एक कंप्लीट सॉलिड, ये हमेशा छोटे छोटे क्रिस्टल्स की फॉर्म में बैठा हुआ आपको मिलेगा। And last but not the least, और इसी के ऊपर हम लोग एक्सपेरिमेंट भी देखने वाले हैं, और वो क्या है, bad conductor of electricity, bad conductor of electricity in solid state but good in aqueous, aqueous, but good in aqueous की स्पेलिंग क्या होती है यार, देख लेना, बट गुड इन एक्वास और मॉल्टन स्टेट, यानी कि अगर आप नमक को, या को, नमक मैं बोल रहा हूं बट क्योंकि मेरे पास नमक अभी आयनिक कंपाउंड की फॉर्म में है, बट कोई भी आयनिक कंपाउंड अगर आप लो तो दुनिया में कोई भी ionic compound bad conductor of electricity होता है सॉलिड स्टेट में, यानी जब तक वो सॉलिड स्टेट में बैठा हुआ है वो बैड कंडक्टर ऑफ क्या रहेगा, इलेक्ट्रिसिटी रहेगा। लेकिन अगर आप उसको पिघला दो या पानी में डाल दो, मान लो आप नमक को पिघला दो या फिर आप उसे पानी में डाल दो, तो पिघला के या पानी में डाल के वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बन जाता है। अब ऐसा क्यों है, तो पहले तो इसको समझते हैं ऐसा क्यों है, इसको मैं लिखवा भी दूंगा आपको बोल के, आप चाहे लिख लेना कहीं, फिर उसके ऊपर एक एक्टिविटी भी देखेंगे, ठीक है। अब होता क्या है, क्योंकि नमक एक सॉलिड है, अब इसमें Na और Cl तो है, Na और Cl तो है, लेकिन वो Na और Cl एक दूसरे के साथ इतनी स्ट्रॉन्ग फोर्स से चिपके हुए हैं कि वो बिजली पास नहीं करा सकते, बिकॉज कोई फ्री चार्ज ही नहीं है। लेकिन अगर मैं आयनिक कंपाउंड्स को पानी में डाल देता हूँ तो Na प्लस अलग हो जाता है, Cl माइनस अलग हो जाता है, पानी में जाके आयंस दे देते हैं। और वहीं पे अगर मैंने पिघला दूं तो भी मैंने Na को Cl से अलग कर दिया तो भी ये पानी में जाने के बाद फिर बिजली पास कर सकते हैं। लेकिन जब तक ये सॉलिड स्टेट में इनके आयंस टाइटली पैक्ड रहते हैं, अभी मैं सॉलिड स्टेट में बल्ब जला के देखूंगा कि क्या जलता है, तो आंसर है नहीं। बट अगर मैं इसको पानी में डाल दूंगा उसके बाद बल्ब जलाऊंगा, पहले पहले आपको नॉर्मल पानी में बल्ब जला के दिखाऊंगा, नहीं जलेगा। फिर जब मैं नमक को डाल दूंगा तो साबित होगा कि एक्चुअली नमक पानी में जाके आयंस देता है, पानी में जाता है और Na प्लस अलग हो जाएगा, Cl माइनस अलग, और फिर ये बिजली पास करना शुरू कर देगा। बट अभी ये बिजली पास नहीं कराएगा क्योंकि ये सॉलिड स्टेट में है। ठीक है, पहले इसका रीजन लिख लेते हैं। आओ, क्वेश्चन बड़ा पूछा जाता है ये वाला, तो लिख लो ionic compounds are bad conductor of electricity in solid state. रोक रोक के चल लिख लेना, ionic compounds are bad conductor of electricity in solid state because in solid state, because in solid state ions are tightly packed, because in solid state ions are tightly packed, because in solid state ions are tightly packed, whereas in liquid or aqua state, whereas in liquid or aqua state ions get dissociate and hence and hence there are free charges to conduct electricity, and hence there are free charges to conduct electricity. तो जिसकी वजह से गुड कंडक्टर बन जाते हैं। आओ एक बार जल्दी से अब इस छोटे से एक्सपेरिमेंट की मदद से देखते हैं कि कैसे नमक वैसे तो बैड कंडक्टर है, आयनिक कंपाउंड वैसे तो बैड है, पर पानी में जाके गुड हो जाते हैं। पिघला तो सकते नहीं है ना घर पे। आओ जरा चेक करें जल्दी से।
अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक कंटेनर में नमक है और एक कंटेनर में पानी है, और ये मेरे पास वही टेस्टर जिससे अभी हम थोड़ी देर पहले काम कर रहे थे for metal and non metal. अब ये हमारे पास दो वायर है। अब देखो मैं इस वायर को इस नमक के अंदर डालूं, पहली बात मैं आपको टेस्ट करा दूं कि ये सर्किट काम कर रहा है। जैसे मैं इन दोनों वायर को टच कर रहा हूं, जब इन दोनों वायर को टच कर रहा हूं तो ये बल्ब जल रहा है, लेकिन नमक क्योंकि अभी सॉलिड स्टेट में है, नमक अभी सॉलिड स्टेट में है, तो ये बिजली कंडक्ट नहीं करेगा। उससे भी ज़रूरी चीज़, सबसे पहले मैं इसमें से एक नमक को हटा दूं। उससे भी इंपॉर्टेंट चीज़, ये जो मेरे पास पानी है वो लगभग लगभग डिस्टिल्ड वाटर है। तो अगर मैं इसके अंदर बल्ब डालूं, देखो अगर मैं इसमें वायर डालूंगा, आपको मैं दिखा दूं कि बल्ब जल रहा है, लेकिन अगर मैं इसके अंदर वायर डाल रहा हूं तो बल्ब नहीं जल रहा है। क्यों नहीं जल रहा? क्योंकि वाटर में अभी उतने आयंस नहीं है कि वो बल्ब को जला सके। ठीक है, अब मैं एक बार इस सर्किट को बंद कर देता हूँ।
और बंद करने के बाद इसमें थोड़ा सा सॉल्ट डाल देता हूँ। अब आप देख सकते हो कि ओहो, थोड़ा ज़्यादा डाल दिया मैंने, कोई बात नहीं, मैंने इसके अंदर काफ़ी सॉल्ट डाल दिया है। अब मैं इसको एक बार डिसॉल्व करने के लिए इस स्टाइलस की ही मदद ले लेता हूँ, ठीक है। अब मैंने इस सॉल्ट को इसके अंदर डिसॉल्व कर दिया। जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर सॉल्ट काफ़ी डिसॉल्व तो नहीं हुआ है, बट ठीक है, हमारा काम चल जाएगा। थोड़ा और कर देते हैं, थोड़ा और कर देते हैं, हाँ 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 हाँ, ये मुझे लगता है बहुत होगा। अब अगर मैं इस सेटअप को दोबारा से उठाऊं, थोड़ा ध्यान से करना होगा, प्लीज़ आप ये सब घर पे ना ट्राई करें, बट पहले मैं आपको दिखा दूं कि सर्किट काम कर रहा है। अब अगर मैं इसको इस कंटेनर में डालता हूं तो अब आप देख सकते हैं कि अब इसमें जो कंटेनर में पहले जो बल्ब नहीं जल रहा था अब वो जल रहा है। इससे साफ पता लग रहा है कि जो नमक है उसने इस पानी में आयंस दे दिए हैं, और आयंस की वजह से एक्चुअली हुआ क्या कि ये बिजली इन दोनों वायर्स के बीच में ट्रेवल होने लग गई। तो जो नमक है यानी कि जो आयनिक कंपाउंड्स हैं वो सॉलिड स्टेट में बिजली पास नहीं करते, लेकिन एक्वा स्टेट में वो करते हैं, ये हमने सीख लिया।
ठीक है भाई, आगे बात करते हैं। अब हमारे पास इस चैप्टर का एकदम एक अलग से एक नया सा फेज़ शुरू होगा, जिसको हम लोग कहते हैं, मैंने आपको बताया, मेटलर्जी। अब मेटलर्जी, ये हमारे पास पेज एक्स्ट्रा है तो मैं इनको हटा देता हूँ। अब मेटलर्जी जो होता है बेसिकली ये क्या होता है, आओ ज़रा समझें। और अगर आप साइंस लेते हैं तो आपको ट्वेल्थ में इसके ऊपर एक चैप्टर और पढ़ना है, पूरा का पूरा चैप्टर है मेटलर्जी के ऊपर। चैप्टर का नाम है general principle and isolation of elements. Although अभी लास्ट दो साल से वो डिलीट हो रहा है, बट क्या पता जब तक आप लोग <laughs> ट्वेल्थ तक पहुंचो वापस से आ जाए, क्योंकि हमारे CBSE या हमारी NCERT के सिलेबस का कुछ पता नहीं चलता है दिन। बट आओ अभी बात करें मेटलर्जी क्या होता है। मेरा सवाल, क्या नेचर में जो मेटल्स हमें मिलते हैं, मतलब अगर मैं सोडियम की बात करूं तो क्या आपको क्या लगता है कि सोडियम मुझे बस ऐसा पड़ा हुआ मिल जाता है, मुझे बस उठाना होता है? आंसर है नहीं। जो भी मेटल्स हैं कुछ को छोड़ के, देखो इस चैप्टर के एकदम लास्ट में अगर मैं जाऊं तो एकदम लास्ट में मुझे एक बात पढ़नी है और उसको हम लोग बोलते हैं, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, दिस इज दिस इज ये लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का जहाँ पे हमें पढ़ना है। मैं आपको अभी, अभी पढ़ा देता हूँ, बात एक ही है कि दुनिया में कुछ ऐसे मेटल्स होते हैं जो नेटिव स्टेट में पाए जाते हैं। नेटिव स्टेट का मतलब है फ्री स्टेट में पाए जाते हैं, यानी वो किसी के भी साथ रिएक्टेड नहीं होते, हमें बस उनकी माइनिंग करनी होती है और उनको जैसे गोल्ड, आप सबको पता होगा, आपने बहुत सारी शायद वीडियोस वगैरह देखी हो, गोल्ड को एक्सट्रैक्ट नहीं किया जाता, उसकी माइनिंग होती है, मतलब उसको गड्ढों में से खोद खोद के अलग अलग गड्ढे कर कुर के उसको बस बाहर निकाल लिया जाता है। पत्थरों के बीच में छुपे होते हैं, मिट्टी के अंदर दबे होते हैं, धो निकाल लो, और वैसे बात है बहुत रेयर, बहुत मुश्किल प्रोसेस है, बट उसमें हमें मेटल को किसी कंपाउंड में से नहीं निकालना पड़ता। ऐसे मेटल्स को हम लोग नेटिव मेटल्स कहते हैं या मेटल्स इन नेटिव स्टेट कहते हैं, क्योंकि वो किसी से रिएक्ट नहीं हुए होते। जैसे कि प्लैटिनम है, आपने नाम सुना हुआ है, ये नेटिव स्टेट में पाया जाता है। गोल्ड, कुछ हद तक सिल्वर, कभी कभार सिल्वर रिएक्टेड फॉर्म में भी पाया जाता है नेटिव में, लेकिन गोल्ड, प्लैटिनम जैसे मेटल आपको नेटिव स्टेट में यानी कि बिना किसी के साथ रिएक्टेड हुए हुए मिल जाएंगे। पर बाकी सारे मेटल्स का क्या, खासकर हाईली रिएक्टिव मेटल्स का क्या? तो हाईली रिएक्टिव मेटल्स किसी ना किसी के साथ तो रिएक्टेड फॉर्म में है ही, तो उनको हमें एक्सट्रैक्ट करना होगा। तो उस साइंटिफिक प्रोसेस को जहां पे मेटल को एक्सट्रैक्ट किया जाता है उनके ओर्स में से, ओर्स क्या होता है मैं बताऊंगा, लेकिन एक ऐसा साइंटिफिक प्रोसेस जिसमें मेटल को उनके ओर्स में से एक्सट्रैक्ट किया जाता है उसको हम लोग बोलते हैं नेटिव ओ मेटलर्जी। अब यहाँ पे दो शब्द आते हैं हमारे पास। पहला शब्द होता है मिनरल्स, ये एसएसटी में बहुत सुना होगा आपने, और दूसरा शब्द होता है ओर्स, ये भी शब्द आपने एसएसटी में बहुत सुना होगा। पहला शब्द है मिनरल्स और दूसरा शब्द है ओर्स। आओ जरा बात करें कि मिनरल्स और ओर्स क्या होते हैं। मिनरल्स और ओर्स क्या होते हैं? मिनरल्स क्या है? Compound, compounds containing metals, compounds containing metals and found in nature, and found in nature. ऐसे कंपाउंड्स जिनमें मेटल पाया जाता है और वो नेचर में मिल जाए हमें, उन्हें हम लोग बोल देते हैं मिनरल्स। फिर ओर्स क्या है? ओर्स भी तो वही है जिनमें से हम मेटल को निकालते हैं, वो नेचर में पाया जाए, बट ओर्स और मिनरल्स में छोटा सा डिफरेंस है। ओर्स और मिन-, ओए होए, ओए होए, ओर्स और मिनरल्स में एक छोटा सा डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? ओर्स क्या होते हैं फिर? तो minerals, minerals from which, from which it is profitable and convenient, it is profitable and convenient, convenient. मैं ना ऐसे बड़े-बड़े बोर्ड पे लिखते लिखते कंफ्यूज होता हूँ। कन्वीनियंट ऐसा मत समझना, मेरी अंग्रेजी उतनी कमजोर है। यानी minerals from which it is profitable and convenient to extract metal. अब इसका क्या मतलब है? देखो भाई, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि आपके एक एग्जांपल ले रहा हूँ हाइपोथेटिकल, जैसे NaCl है। अब आप सब देखोगे कि तो NaCl में भी हमारे पास सोडियम है, और वहीं पे अगर मैं बात करूं Na2SO4 है, तो Na2SO4 में भी हमारे पास सोडियम है। अब ये दोनों नेचर में पाए जाते हैं, ये दोनों हमारे को फ्री स्टेट में नहीं मिलते। सोडियम तो भैया हाईली रिएक्टिव है, फ्री स्टेट में तो मिलेगा नहीं, तो ये हमारे दोनों ही NaCl और Na2SO4 nature से मिलते हैं। अब इन दोनों में ही सोडियम है और ये दोनों ही नेचर से मिल रहे हैं, तो ये दोनों ही मिनरल्स हैं, ये दोनों ही मिनरल्स हैं। लेकिन क्या ये बात कहना सही होगा कि इनमें से किसी एक से मेटल को निकालना प्रॉफिटेबल होगा और कन्वीनियंट होगा, मतलब आसान होगा?
किसी एक में खर्चा कम आएगा, मेटल निकालने का प्रोसेस आसान होगा, और किसी एक में मेटल निकालना बहुत डिफिकल्ट होगा, बहुत पैसा भी लगेगा, तो ऑब्वियस बात है आप उससे मेटल क्यों निकालोगे। तो भैया इस वाले एग्जाम्पल के अंदर NaCl में मान लो आपको पाँच दिन लगते हैं एक किलो सोडियम, ऐसे बोल रहा हूं मैं, पाँच दिन लगते हैं एक किलो सोडियम निकालने में, और यहीं पे मान लो आपको दस दिन लगते हैं यहाँ, और ऑब्वियस बात है बेटा पैसे का, समय का मतलब भी वैसे तो पैसा ही होता है, बट मान लो यहाँ पे पाँच दिन के साथ साथ आपको दो करोड़ रुपए लगते हैं। ओह ज़्यादा हो गया भाई साहब, ये एक किलो, एक किलो सोडियम निकालने के दो करोड़ रुपए, बट कोई बात नहीं, सोचना तो बड़ी रकम सोचते हैं। और वहीं पे आपको मान लो ढाई करोड़ रुपए लगते हैं, एक तो समय भी ज़्यादा लग रहा है, ऊपर से पैसा भी ज़्यादा लग रहा है, तो आप N A two S O four से क्यों निकालोगे सोडियम? आप नहीं निकालोगे, आप निकालोगे NaCl से। हाँ, कभी कल को धरती पे मान लो NaCl खत्म हो जाए फिर हम N A two S O four पे जाएं, ये बहुत अलग बात है, बट अभी के लिए दोनों में से प्रॉफिटेबल और कन्वीनियंट निकालना किससे, NaCl से। तो NaCl basically एक मिनरल तो है ही, लेकिन वो Na का, सोडियम का और भी है, क्योंकि इससे मेटल को निकालना बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल और कन्वीनियंट है। समझ गए ना? तो ये होता है हमारे पास और। अब मिनरल तो बहुत हो सकते हैं, लेकिन हर एक मेटल का जनरली एक ही ओर होता है। जैसे सोडियम का जो ओर होता है, सोडियम का जो ओर होता है, इसका नाम है रॉक सॉल्ट, इसका नाम है रॉक सॉल्ट, यानी कि NaCl ही। कुछ के नाम लिख रहा हूं बस नॉलेज के लिए। सोडियम का ओर है रॉक सॉल्ट, जैसे कि NaCl। Zinc का जो ओर है उसको नाम दिया गया है जिंक ब्लेंड। जिंक का जो ओर है उसको नाम दिया गया है जिंक ब्लेंड। ऐसे ही मरकरी का जो ओर है, मर्क्यूरी, मरकरी का जो ओर है इसको नाम दिया गया है सिनेबार, सिनेबार। ऐसे ही मान लो, मान क्या लो, मतलब ये सारे ओर एक्चुअली में नाम ही इनके यही है। एल्यूमिनियम का जो ओर है इसको नाम दिया गया है बॉक्साइट। ऐसे करके हमारे पास हर एक ओर है जिनको हमने, हमारी साइंस ने बहुत मेहनत से पता लगा लिया कि भैया इससे मेटल निकालना प्रॉफिटेबल है, कन्वीनियंट है, इससे नहीं, तो हमने उनको अपने अपने क्या नाम दे दिया, और नाम दे दिया, ठीक है ना। अब आप क्योंकि ये साइंस तरक्की कर चुकी है तो आपको अब ये नहीं पता लगाना कि और कौन है कौन नहीं है। अगर आपको सोडियम एक्सट्रैक्ट करना है तो आपको बस रॉक सॉल्ट ढूंढना है। अब आपको ये नहीं पता लगाना कि भैया NaCl और है या Na2SO4 है, वो तो हमारी साइंस ने बता दिया। अब अगर आपको सोडियम निकाल के बस आपको ये ढूंढना है कि सोडियम निकालने के जो रॉक सॉल्ट चाहिए वो कहाँ से मिलेगा बेसिकली, समझ गए। चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो मेटलर्जी जब भी करेंगे हम, उसमें तीन प्रोसेस हमारे पास इन्वॉल्व होंगे। जब भी हमारा मेटलर्जी हो रहा होगा, मेटलर्जी मतलब मेटल को जब भी हम एक्सट्रैक्ट कर रहे होंगे तो हमारे तीन प्रोसेस उसमें इन्वॉल्व होंगे। सबसे पहला प्रोसेस क्या होगा पता, पूरे एक्सट्रैक्शन में तीन मेजर प्रोसेस हैं जिसमें से हमें डिटेल में डिटेल में एक्सट्रैक्शन को पढ़ना है, थोड़ा सा रिफाइनिंग को पढ़ना है। बट आओ जरा समझे कि ये तीन प्रोसेस क्या हैं। सबसे पहला प्रोसेस होता है concentration of ore. Concentration of ore को ड्रेसिंग ऑफ ओर भी कहा जाता है, ड्रेसिंग ऑफ ओर भी कहा जाता है। हमारी NCERT कहती है कि कंसंट्रेशन ऑफ ओर को पढ़ना नहीं है, बट इतना आपको जानना जरूरी है कि कंसंट्रेशन मतलब ओर की सफाई करनी है। कंसंट्रेशन ऑफ ओर का मतलब है ओर की सफाई करनी है। जब आप मान लो आप माइनिंग करोगे और आपको एनएस रॉक सॉल्ट मिलेगा, अब रॉक सॉल्ट में बहुत सारी गंदगियां होंगी, बहुत सारी इंप्योरिटीज होंगी, तो उनको हटाना बहुत ज़रूरी है। तो ओर की जो सफाई है, ओर की जो साफ सफाई है, उसे कहा जाता है basically concentration of ore. Ore की साफ सफाई को कहा जाता है कंसंट्रेशन ऑफ ओर। और ओर की जो साफ सफाई होती है, ओर की जो साफ सफाई होती है वो बेसिकली अलग अलग ओर की साफ सफाई अलग अलग प्रोसेस से होती है। अगर आपको अपने शरीर की सफाई करनी है तो अलग प्रोसेस से होगी, मतलब साबुन लगाओगे आप, बॉडी वॉश लगाओगे आप, पानी लगाओगे आप। वहीं पे फ्लोर की सफाई करनी हो फिनाइल लगा सकते हो, लाइजॉल लगा सकते हो, है ना। बाथरूम सीट की करनी हो हार्पिक आता है, टॉयलेट सीट का हार्पिक आता है, किचन का हार्पिक अलग आता है, तो सबके लिए सफाई अलग है। शरीर पे चोट लगी हो तो सफाई आप अलग तरीके से करोगे उसकी। ऐसे ही और अगर जैसे मान लो एक ऐसा ओर है जिसमें एक चीज़ मेटालिक है, मतलब कि चुंबक से अट्रैक्ट होती है और बाकी इम्प्योरिटीज़ हैं, तो चुंबक से कर लेंगे। कई बार उसको पानी में घोल के कर लेते हैं, कई बार उसको बहा देते हैं। बहुत सारे प्रोसेस हैं, फ्रोथ फ्लोटेशन है, मैग्नेटिक सेपरेशन है, लीचिंग है, बहुत सारे प्रोसेस है जिसको हमें नहीं पढ़ना है। लेकिन सेकंड आता है हमारे पास कंसंट्रेशन ऑफ ओर। क्या है, देखो इन दिस मेथड इंप्योरिटीज जो होती है ओर के साथ, ओर के साथ जो भी इंप्योरिटीज होती है उनको हमें हटाना होता है। ये मैं आपको बता चुका हूँ, जो भी इंप्योरिटीज होती है उनको हमें हटाना होता है। अब जो इंप्योरिटीज होती हैं ओर के साथ उन्हें गैंग पार्टिकल कहा जाता है। ऐसी कोई भी इंप्योरिटी जो हमारे ओर के साथ बैठी होती है उन्हें पहली बात तो गैंग पार्टिकल्स कहा जाता है। ऐसी कोई भी इंप्योरिटी जो हमारे ओर के साथ बैठी होगी उसे गैंग पार्टिकल कहा जाएगा, ठीक है। तो उन गैंग को, अच्छा गैंग की स्पेलिंग देख लेना कौन सी वाली है, ये वो वाली गैंग नहीं है, ये गैंग है, समझ। तो गैंग पार्टिकल्स हैं। अब नोट का पॉइंट यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कंसंट्रेशन ऑफ ओर जो है कि उसका जो प्रोसेस है वो बहुत सारी बातों पर डिपेंड करता है कि ओर क्या है, गंदगी क्या है, है ना, वो मैंने आपको बताया, ठीक है। फिर आता है एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल। अब ये हमारा मेन प्रोसेस क्यों, क्योंकि इसमें हम एक्चुअली में हमारे मेटल को एक्सट्रैक्ट करने वाले हैं। हमने अपने ओर की सफाई तो कर ली, ओर साफ हो गया, अब हम मेटल को हमारे ओर में से एक्सट्रैक्ट करेंगे। मेटल को ओर में से एक्सट्रैक्ट करने के लिए हमने मेटल्स को तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया है। दुनिया के सारे मेटल्स को तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया है। हाईली रिएक्टिव जैसे कि potassium, sodium, calcium, magnesium. Moderately reactive जैसे कि जिंक, आयरन, लेड, और वहीं पे लेस रिएक्टिव यानी कम रिएक्टिव जैसे कि मरकरी, कॉपर और सिल्वर। तो हमने दुनिया के सारे मेटल्स को तीन अलग-अलग कैटेगरी में बांट दिया है, हाईली रिएक्टिव, मॉडरेटली रिएक्टिव और लेस रिएक्टिव। बहुत ज़्यादा रिएक्टिव, ठीक ठाक रिएक्टिव और कम। ऐसा क्यों किया? क्योंकि सबका अलग-अलग प्रोसेस है। हाईली रिएक्टिव को अलग करने का अलग प्रोसेस है, मॉडरेटली को अलग है, लेस को अलग है, ठीक है ना। सबसे पहले आज हम बात करेंगे कि हाईली रिएक्टिव को कैसे अलग करते हैं। हाईली रिएक्टिव मेटल कैसे अलग होंगे? तो हाईली रिएक्टिव मेटल को अलग करने के लिए कुछ स्टेप्स हैं, जैसे कि मतलब क्या एक ही स्टेप है actually, by passing electricity, by passing electricity in molten ore, by passing electricity in molten ore, by passing electricity in molten ore, we can obtain metal at, we can obtain metal at, हम अगर पिघले हुए, अ, ओर में बिजली पास करा देंगे तो हमें हमारा जो मेटल है वो मिल जाएगा। लेकिन वो मेटल कहाँ मिलेगा, एनोड पे मिलेगा या कैथोड पे? तो आंसर है एट कैथोड। एग्जाम्पल के तौर पे मान लेते हैं आपको रॉक सॉल्ट में से, रॉक सॉल्ट में से या एन ए, रॉक सॉल्ट मतलब NaCl जिसकी हम सफाई कर चुके हैं, उसमें से Na को अलग करना है। तो सबसे पहला स्टेप क्या है? सबसे पहला स्टेप है कि आप NaCl को, जो कि सॉलिड फॉर्म में होगा, आप उसे मेल्ट करोगे। क्या NaCl को मेल्ट करना आसान होने वाला है? आंसर है बिल्कुल भी नहीं होने वाला, बिल्कुल भी नहीं होने वाला। क्योंकि भैया मैंने आपको आज ही बताया ये एक आयनिक कंपाउंड है और आयनिक कंपाउंड का मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है, तो आसान तो नहीं होने वाला इनको मेल्ट करना, और इसी रीज़न से सोडियम बहुत महंगा भी होता है। बट ठीक है, हमने इसको मेल्ट कर दिया। अब मेल्ट करने के बाद क्या करना है, हमने इसको मेल्ट किया, मेल्ट करने के बाद हमें इसको एक कंटेनर में लेना है। अब आप ये सब इतने समझदार हो क्योंकि ये मेल्ट भी हज़ारों डिग्री सेल्सियस पे जाके होगा, तो इसके जो कंटेनर्स होंगे वो भी अलग होंगे, रॉड्स भी अलग होंगे। लेकिन हमने NaCl को पिघला दिया। अब पिघला हुआ NaCl इसके अंदर है, इसके अंदर मॉल्टन NaCl है, इसके अंदर मॉल्टन NaCl है, ठीक है ना। अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे दो रॉड, अब ये रॉड भी ऐसे वैसे किसी भी मेटल की नहीं हो सकती क्योंकि अगेन ये पूरा का पूरा सेटअप बहुत ज़्यादा गर्म होगा, तो यहाँ पे ऐसे मेटल्स लिए जाएंगे जो आसानी से बिल्कुल भी रिएक्ट ना हो, जैसे प्लैटिनम एंड ऑल, और मेल्ट भी ना हो, उनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी बहुत ज़्यादा हो। और उसके बाद यहाँ पे हम लोग बिजली पास करा देंगे। ये सारा सेटअप जितना आसान दिख रहा है उतना है नहीं, बट ठीक है। ये हमारे पास एक रॉड हो गया, ये हमारे पास एक रॉड हो गया। अब क्योंकि ये पॉजिटिव से कनेक्टेड है तो मैं इसे एनोड कह देता हूँ, और क्योंकि ये नेगेटिव से कनेक्टेड है तो इसे मैं कैथोड कह देता हूँ। अब जैसे ही पिघले हुए, जैसे ही पिघले हुए, अ, NaCl में, पहली बात तो पिघला हुआ NaCl मतलब उसके अंदर Na प्लस होगा, Cl माइनस होगा, बहुत सारे Na प्लस Cl माइनस होंगे। अब ये जो Na प्लस होता है, क्योंकि इस पे चार्ज प्लस होता है, तो प्लस वाला किसकी तरफ भागता है, आपको सबको पता है, माइनस की तरफ। तो ये प्लस वाला भागेगा माइनस की तरफ और ये सोडियम यहाँ जाके इकट्ठा होने लग जाएगा। तो यहाँ पे आपको आपका सोडियम मेटल मिल जाएगा।
वहीं पे ये Cl यहाँ पे जाएगी, Cl Cl मिलेंगे और यहाँ पे क्या बना देंगे, Cl2 gas. यानी जब आप पिघले हुए NaCl में इलेक्ट्रिसिटी पास कराओगे तो आपको सोडियम जो है, अच्छा अब आप सोच रहे हो कि सर पिघले हुए में क्यों नहीं, पिघले हुए में क्यों पास कराया, पानी में डाल के पास कराए थे तब भी तो टूट जाते। अब यहाँ पे आपको एसिड बेसिड सॉल्ट याद करना होगा। अगर पानी में डाल के इसको मैं बिजली पास कराता तो एक प्रॉब्लम हो जाती। ये NaCl जो है वो NaOH बनाया था, याद करेंगे क्लोरअल्कली प्रोसेस है ना, पर मुझे Na चाहिए और Cl2, and for that मैंने इसको पिघलाया और मुझे Na मिल गया कहाँ जाके, कैथोड पे जाके, और Cl मिल गया कहाँ जाके, एनोड पे जाके। तो इस प्रकार से ये एनोड और कैथोड जो है वो हमने लिए और कैथोड पे जाके हमें हमारा मेटल इकट्ठा होके मिल जाएगा। और इस तरीके से हम कोई भी हाईली रिएक्टिव मेटल को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। ध्यान रहे ये सार ये ये जो सेम प्रोसेस है सारे मेटल्स के लिए लागू होता है। आप सोच रहे होंगे कि एल्यूमिनियम यहाँ पे भी आ रहा है, यहाँ पे भी आ रहा है, कॉपर यहाँ, तो आंसर है उनको हम दोनों तरीके से अलग कर सकते हैं, जैसा आप चाहो, जैसी अवेलेबिलिटी हो। तो सोडियम को हमने अलग किया रॉक सॉल्ट से, दो बहुत सिंपल से दो प्रोसेस, पहला है पिघलाना है, उसके बाद है बिजली पास करना। मतलब <laughs> पढ़ाई के रिस्पेक्ट से बहुत सिंपल, वैसे ये इतने सिंपल नहीं है, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें मॉडरेटली रिएक्टिव की, यानी अगर हमारे पास ठीक ठाक रिएक्टिव वाले मेटल हैं, मॉडरेटली रिएक्टिव, तो मॉडरेटली रिएक्टिव वालों में हमें एक प्रोसेस फॉलो करना होगा। वो क्या है? मॉडरेटली रिएक्टिव मेटल में हमें एक प्रोसेस फॉलो करना होगा। कुछ स्टेप्स होंगे, ध्यान से सुनना वरना कंफ्यूज आओगे। सबसे पहला स्टेप, आपके पास जो ओर होगा, ओर, वो ओर या तो ऑक्साइड, इसको मैं बीचों बीच लिखता हूं, ठीक है, आपके पास जो ओर होगा, ओर, वो या तो पहले से ही ऑक्साइड की फॉर्म में हो, यानी कि वो पहले, जैसे मान लो लेस रिएक्टिव में जिंक है, अब अगर वो जिंक का ओर है तो या तो पहले से ही वो जिंक ऑक्साइड की फॉर्म में हो, अगर वो जिंक ऑक्साइड की फॉर्म में नहीं है तो वो दो फॉर्म में हो सकता है, या तो आपका ओर सल्फाइड फॉर्म में हो सकता है, ठीक है, या सल्फेट, या फिर आपका ओर कार्बोनेट फॉर्म में हो सकता है। दोबारा से मैं कह रहा हूं कि आपका जो ओर है, मेटल का जो ओर है, वो या तो ऑक्साइड फॉर्म में हो, अगर वो पहले से ऑक्साइड फॉर्म में है तो मजा आ जाएगा, लेकिन अगर वो ऑक्साइड फॉर्म में नहीं है तो वो दो फॉर्म में हो सकता है, सल्फाइड या कार्बोनेट, चौथी कोई फॉर्म नहीं है। तो आपको उसे सल्फाइड से ऑक्साइड में कन्वर्ट करना होगा। सल्फाइड से ऑक्साइड में कन्वर्ट कैसे करते हैं आपको बता रहा हूं, लेकिन इस प्रोसेस को रोस्टिंग कहते हैं। ये वो वाला रोस्टिंग नहीं है जो कैरी मिनाटी जी करते हैं, ये रोस्टिंग एक केमिकल प्रोसेस है, कैसे करते हैं बताऊंगा अभी। लेकिन सल्फाइड को अगर मैं ऑक्साइड में कन्वर्ट करना चाहता हूं, करना पड़ेगा क्योंकि ऑक्साइड से मेटल निकालना बहुत आसान है, प्रॉफिटेबल है, कन्वीनियंट है, तो वही करना है। करना कैसे है, सल्फाइड को ऑक्साइड में कन्वर्ट मैं आपको बताऊंगा। बिल्कुल ऐसे ही अगर आप कार्बोनेट फॉर्म में हो तो कार्बोनेट से भी आपको किस फॉर्म में जाना पड़ेगा भाई? आंसर है ऑक्साइड फॉर्म में। कार्बोनेट से ऑक्साइड फॉर्म में जाने के प्रोसेस को कहते हैं कैल्सिनेशन। इस प्रोसेस को कहा जाता है कैल्सिनेशन, ठीक है ना। तो सल्फाइड से ऑक्साइड जाओगे तो रोस्टिंग, कार्बोनेट से ऑक्साइड जाओगे तो कैल्सिनेशन। ऐसा ऐसा करते कैसे मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन जैसे ही आप एक बार इसे ऑक्साइड में कन्वर्ट कर लो, उसके बाद आपको इसे हीट करनी है और हीट के साथ साथ आपको उसके अंदर कार्बन डाल देना है। जैसे ही कार्बन डालोगे ऑक्साइड से आपका मेटल जो है वो बाहर आ जाएगा। अभी मैं आपको इसका एक एग्जांपल दूंगा, आप समझ भी जाएंगे। अभी मैं आपको इसका एग्जांपल दूंगा, आप समझ जाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको let us suppose pink colour से एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे कि for an example zinc sulphide है। अब जिंक सल्फाइड, क्योंकि जिंक एक मॉडरेटली रिएक्टिव मेटल है, तो आपके पास वो सल्फाइड फॉर्म में है। या तो वो ऑक्साइड होगा, या तो वो कार्बोनेट, या तो वो सल्फाइड। अब वो सल्फाइड फॉर्म में है। अब क्या करें? तो आंसर है उसके अंदर पहले तो हम लोग जो प्रोसेस अपनाएंगे वो है रोस्टिंग, क्योंकि सल्फाइड से ऑक्साइड जाना है तो रोस्टिंग करेंगे। रोस्टिंग कैसे करते हैं? आंसर है बेटा रोस्टिंग के लिए हम किसी भी चीज को अगर हीट करें in the presence of oxygen, किसी भी चीज को अगर हम in the presence of oxygen heat करते रहें तो उसको रोस्टिंग कहते हैं, और इससे सल्फाइड ऑक्साइड में कन्वर्ट होता है। देखो कन्वर्जन ऑफ सल्फाइड्स या फिर sulphates into oxides by heating in the presence of oxygen, इसे कहते हैं हम लोग रोस्टिंग। तो हम इसको हीट करेंगे in the presence of oxygen, तो पहली बात तो ये ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। ऑब्वियसली बात है इसमें SO2 वगैरह का लॉस होगा, अभी हमारा मोटिव वो नहीं है। लेकिन अगर हमने सल्फाइड को ऑक्साइड में कन्वर्ट कर लिया तो अब अगला प्रोसेस क्या है? तो अब आपको इसमें कार्बन डाल देना है, यानी जो आपके पास ऑक्साइड आ गया होगा आपको उसके अंदर कार्बन डालना है और फिर उसको हीट करना है। तो ऐसा करने पे जो कार्बन है वो ऑक्सीजन को लेके निकल जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड बना देगा और जिंक हमारा बाहर आ जाएगा। तो इस प्रोसेस से हम लोग अपने मॉडरेटली रिएक्टिव मेटल्स को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। पहला प्रोसेस क्या है? सल्फाइड या कार्बोनेट है, उसको ऑक्साइड में कन्वर्ट करो। और अगला क्या है? ऑक्साइड से फिर कार्बन या हीट। अच्छा, अगर ये सीधा पहले से मान लो ये सीधा ही जिंक ऑक्साइड होता तो पहला वाला प्रोसेस भी करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ कार्बन डाल के हीट करो, मेटल आ जाएगा, ठीक है। अब ये मॉडरेटली रिएक्टिव को आपने देखा, अब थोड़ा ध्यान देना लेस रिएक्टिव में, क्योंकि तीन प्रकार के मेटल हैं। अब लेस रिएक्टिव में क्या होने वाला है? बिल्कुल सेम होने वाला है, बिल्कुल सेम, लेकिन बस एक छोटा सा बदलाव होगा। क्या? पहली बात तो लेस रिएक्टिव मेटल में अगर आपके पास ओर है, ओर है तो आपके पास वो ओर ऑक्साइड फॉर्म में होगा, बिल्कुल सही कह रहा हूं, ऑक्साइड फॉर्म में होगा। अब अगर वो ऑक्साइड फॉर्म में नहीं है तो अगेन या तो वो सल्फाइड या सल्फेट फॉर्म में होगा, या तो वो कार्बोनेट की फॉर्म में होगा, या तो वो कार्बोनेट की फॉर्म में होगा, ठीक है ना, या तो और सल्फाइड फॉर्म में होगा या तो वो कार्बोनेट की फॉर्म में होगा। अगेन आपके पास सल्फाइड से आपको कहाँ जाना होगा, ऑक्साइड में। अगेन प्रोसेस का नाम है रोस्टिंग। अच्छा, मैंने आपको कैल्सिनेशन नहीं बताया अभी। और अगर वो कार्बोनेट की फॉर्म में है तो आपको करना होगा कैल्सिनेशन। मैं आपको यहाँ पे कैल्सिनेशन का एक एग्जांपल दे दूंगा। और अगर आप एक बार ही ऑक्साइड में कन्वर्ट हो, आप कहोगे सर यहाँ तक तो सेम ही है, बिल्कुल सेम है। अब अगर आपको ऑक्साइड से अपना मेटल बाहर निकालना है तो इस बार आपको सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा काम करना है, वो है हीट। यानी कि पिछली बार आपने उसको हीट के साथ साथ कार्बन भी डाला, लेकिन इस बार आपको हीट के साथ कार्बन नहीं डालना है, सिर्फ हीट करना है, बाकी पूरा प्रोसेस सेम है। और अब आप सोच रहे हो कि सर सल्फाइड से ऑक्साइड तो हमने समझ में आ गया था कि प्रोसेस का नाम है रोस्टिंग, बट कैल्सिनेशन में क्या होता है? देखो रोस्टिंग में हमने in the presence of oxygen heat किया, कैल्सिनेशन में हम in the absence of oxygen heat करते हैं, तो इसको हम बोल देते हैं calcination. Conversion of carbonates into oxide by heating in the absence of oxygen is called calcination. अब मैं यहाँ पे अगर आपको इसका एक एग्जांपल दे दूं, let us suppose कि मान लो आपके पास मरकरी कार्बोनेट है, ठीक है। अब मरकरी कार्बोनेट क्योंकि कार्बोनेट फॉर्म में है तो आप इसे हीट करोगे, आप इसे हीट करोगे in the absence of oxygen, in the absence of oxygen, तो पहली बात तो ये कन्वर्ट हो जाएगा ऑक्साइड में, ठीक है। इसे हम क्या बोलेंगे, कैल्सिनेशन, क्योंकि मैंने इसको एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में हीट किया और कार्बोनेट्स को ऑक्साइड में कन्वर्ट किया। सेकेंडली, मेरे पास जैसे ही एच जी ओ आ जाएगा, जैसे ही एच जी ओ आ जाएगा, मुझे सिर्फ हीट करना, अगर ये लेस रिएक्टिव ना होके मॉडरेटली रिएक्टिव होता तो मुझे कार्बन भी डालना होता, बट क्योंकि ये सिर्फ लेस रिएक्टिव है तो यहाँ से ऑक्सीजन बाहर चला जाएगा और मरकरी मेरा अलग हो जाएगा। तो this process is basically known as extraction of metal, जहां पे हमने तीनों के लिए पढ़ा। हाईली रिएक्टिव में क्या हुआ, पिघलाओ और बिजली पास करा दो। मॉडरेटली में क्या हुआ, ऑक्साइड लो, नहीं है तो कन्वर्ट करो, हीट डालो और कार्बन डालो और कर दो। और ऐसे ही, अ, लेस रिएक्टिव में क्या है, सेम प्रोसेस है, बस ऑक्साइड से मेटल निकालने के लिए, रिडक्शन करने के लिए बेसिकली हीट करना है, कार्बन डालने की जरूरत नहीं है, ठीक है जी। तो यहाँ पे हमने पढ़ा था कि मेटलर्जी में तीन प्रोसेस हैं। पहला प्रोसेस हमारे पास क्या आया, कंसंट्रेशन ऑफ और एक्सट्रैक्शन। अब हम बात करेंगे रिफाइनिंग की। अब आप रिफाइनिंग पे अगर आओ तो ये थर्माइट रिएक्शन क्या बताता हूँ अभी, लेकिन रिफाइनिंग पे अगर आप आओ, आप मुझे सिर्फ इस क्वेश्चन का आंसर दो कि अगर मैं मेटल को रिफाइन कर रहा हूँ, मतलब कि अगर मैं मेटल को बाहर निकाल रहा हूं, ठीक है ना। तो मैंने मेटल की एक्सट्रैक्शन कर ली। रिफाइनिंग का मतलब समझते हो, साफ सफाई, है ना। मैंने मेटल की एक्सट्रैक्शन कर लिया, मेटल एक्सट्रैक्ट हो गया, लेकिन अभी भी उसमें कुछ छोटी मोटी गंदगी हो सकती है, इम्प्योरिटी हो सकती है, हो सकती क्या होगी ही होगी। तो उस गंदगी को, उस इम्प्योरिटी को हमें हटाना है और उसी प्रोसेस को बेसिकली हम लोग क्या बोलेंगे अब, refining of metal. Concentration of ore मतलब ओर की सफाई, एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल मतलब मेटल को निकालना। लेकिन अब आ रहा है मेटल जो निकल चुका है उसकी सफाई करनी है, और उसके लिए जो प्रोसेस अब हम अपना रहे हैं वो भी अगेन बहुत सारे अलग अलग प्रोसेस हैं, लेकिन मुझे नहीं पता क्यों हमारी NCERT, हमारी CBSE कहते हैं कि बहुत सारे प्रोसेस में से एक प्रोसेस पढ़ना है आपको, जिसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग। अब आप ये मत समझ लेना प्लीज, आप ये गलती से ही मत समझ लेना कि रिफाइनिंग का सिर्फ एक ही प्रोसेस है, उसका नाम है इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग। ऐसा नहीं है, रिफाइनिंग के बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, लेकिन हमें जो एक प्रोसेस पढ़ना है वो है इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग। और पता नहीं क्यों ये एक प्रोसेस पढ़ने को बोला, बाकी नहीं। देखो लिखा भी हुआ है the most widely used method, जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है वो इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग है, लेकिन और भी प्रोसेस हैं जो इस्तेमाल होते हैं। क्या किया जाता है इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग में, ये मैं आपको पढ़ाऊंगा। फिर मैं आपको एलॉयज और थोड़ा बहुत एक्वारीजिया और थर्माइट रिएक्शन बताऊंगा। बस 10 मिनट का काम हमारा और रह गया, चैप्टर हमारा फिर समाप्त हो जाएगा, ठीक है जी। लेकिन ये सारे टॉपिक बड़े इंपॉर्टेंट हैं। मान लो मुझे रिफाइनिंग ऑफ कॉपर करनी है, मान लेते हैं मुझे रिफाइनिंग ऑफ कॉपर करनी है, कॉपर की साफ सफाई करनी है। अब कॉपर की साफ सफाई कैसे की जाती है, तो ये हमारे पास एक कंटेनर रहता है। अगर मुझे अच्छा मैं यहाँ पे कॉपर की सफाई बता रहा हूँ, बट आप यही सारी सफाई कॉपर के अलावा किसी भी और की कर सकते हैं। तो ये मेरे पास कॉपर है जिसकी मुझे सफाई करनी है। तो कॉपर की सफाई करने के लिए सबसे पहली बात आपको जो सॉल्यूशन लेना होगा, जो सॉल्यूशन आप लोगे वो सेम मेटल का होना चाहिए। जैसे अगर मैं कॉपर की सफाई कर रहा हूँ तो कॉपर सल्फेट लेना है, आयरन की सफाई कर रहा हूँ तो आयरन सल्फेट लेना है। उसके बाद मुझे जो जो मेरे पास इम्प्योर कॉपर है, जो मेरे पास इम्प्योर कॉपर है जिसको मुझे सफाई करनी है, मुझे उसकी जितनी मोटी हो सके उतनी मोटी रॉड लेनी है। ये इम्प्योर कॉपर है, ध्यान रखना, ठीक है, ये इम्प्योर कॉपर है, ठीक है, ओके। अब इस मुझे इम्प्योर कॉपर को हमेशा आपको ध्यान रखना होगा कि एनोड से जोड़ना है, और वहीं पे मुझे प्योर कॉपर भी लेना है। अब जो प्योर कॉपर है उसकी मुझे पतली सी स्ट्रिप लेनी है, जितनी पतली हो सके उतनी स्ट्रिप लेनी है।
और ये मेरे पास प्योर कॉपर है, यानी कि मुझे जिसकी सफाई करनी है वो मुझे इस तरफ लेना है, यानी ये मेरे पास है इम्प्योर कॉपर, ऐसा कॉपर जो प्योर नहीं है जिसकी मुझे सफाई करनी है। एनोड पे ध्यान रखना हमेशा, एनोड पे, और प्योर कॉपर कहीं से खरीद के लाना है और उसको यहाँ लगा देना है, ठीक है। अब जैसे ही आप इस स्विच को ऑन करोगे, जैसे ही आप इस स्विच को ऑन करोगे क्या होगा, यहाँ से कॉपर के आयंस, क्योंकि ये कॉपर ये प्लस है और प्लस और और मेटल्स पे भी चार्ज क्या होता है प्लस, तो कॉपर प्लस टू के आयंस यहाँ से निकलेंगे क्योंकि प्लस प्लस को रिपेल करता है एक प्रकार से। और आप ऐसा भी कह सकते हो कॉपर को नेगेटिव से प्यार है क्योंकि उस पर खुद पे पॉजिटिव है, तो यहाँ से कॉपर प्लस टू आयंस निकलेंगे और यहाँ जाके डिपॉजिट होना शुरू हो जाएंगे। तो धीरे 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 यहाँ से कॉपर निकलेगा और यहाँ जाके डिपॉजिट होगा, यहाँ से कॉपर निकलेगा, यहाँ जाके डिपॉजिट होगा। पर आप सोच रहे होगे कि एक तरफ से कॉपर निकला, एक तरफ जाके डिपॉजिट हो गया, इससे वो प्योर कैसे हो गया? क्या इसके अंदर गंदगियां भी होंगी, क्या इसके अंदर गंदगियां भी होंगी, क्या इसके अंदर इंप्योरिटीज भी होंगी? तो आंसर है हाँ, इसके अंदर तो इंप्योरिटीज भी होंगी। अब ये जो इंप्योरिटीज होंगी इनके ऊपर तो कोई चार्ज नहीं होगा, तो वो सारी नीचे जाके गंदगी बैठ जाएगी। इसके ऊपर जो भी गंदगी होगी वो तो सारी नीचे जाके बैठ जाएगी और इस गंदगी को कहा जाएगा एनोड मड। इस क्यों इस गंदगी को एनोड मड क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये एनोड के नीचे जाके हमेशा बैठेगी। दोबारा से, कॉपर के अंदर गंदगी भी है और कॉपर भी है क्योंकि इम्प्योर है। जैसे बिजली पास करूंगा यहाँ से कॉपर के आयंस टूटेंगे और वहां जाके इकट्ठा होना शुरू हो जाएंगे। कूल है, ओके। अब जब वहां जाके इकट्ठा होंगे तो इसके अंदर जो इम्प्योरिटी होगी, मिट्टी होगी, कोई भी और गंदगी होगी, उस पर तो कोई चार्ज नहीं होगा, वो सारे नीचे जाके बैठ जाएगी। लेकिन हमारा कॉपर वहां जाके पूरा का पूरा बढ़िया तरीके से प्योर हो जाएगा। तो ध्यान रखना है, जब भी किसी की रिफाइनिंग कर रहे हो, चाहे कहीं पर लिख लो, हमेशा एनोड पे उसका इम्प्योर फॉर्म लेना है। ये एग्जाम में पूछते हैं सवाल, हमेशा एनोड पे उसका इम्प्योर फॉर्म लेना है, कैथोड पे हमेशा उसका आपको प्योर फॉर्म लेना है, पतले से पतला, और नीचे सॉल्यूशन में आपको कॉपर सल्फेट लेना है, नीचे सॉल्यूशन में आपको कॉपर सल्फेट लेना है। डन है, ओके, ठीक है, अगर कॉपर की कर रहे हो तो। चलो, अब पीछे हमने एक छोटी सी रिएक्शन को छोड़ा, इसको बोलते हैं thermite reaction, thermite reaction, thermite reaction कुछ भी कहते हैं। ये ना बहुत पहले के ज़माने में रेलवे ट्रैक्स को वेल्ड करने में इस्तेमाल होती थी। कैसे? अगर मैं F E two O three, ये रिएक्शन यहाँ पे थोड़ी सी अजीब तरीके से लिख दी गई है, मैं इसको बढ़िया करके लिखता हूँ। अगर मैं F E two O three लेता हूँ, यानी कि अगर मैं रस्ट लेता हूँ, जंग लेता हूँ, F E two O three लेता हूँ, रस्ट लेता हूँ, जंग लेता हूँ, और एफ ई, ओए होए, अगर मैं Fe2O3 यानी कि रस्ट लेता हूँ और उसको एल्यूमिनियम से थोड़ा सा इनिशियली हीट करके रिएक्ट कराता हूँ तो दो बेहतरीन चीज़ें बनती हैं, एक होता है आयरन और एक होता है एल्यूमिनियम ऑक्साइड। अब आप कहोगे ये तो एक प्रकार से डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, ये तो एक प्रकार से डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, बट यहाँ पे ये खास क्यों है? आंसर है ये रिएक्शन इतनी ज़्यादा एक्सोथर्मिक होती है, इतनी ज़्यादा एक्सोथर्मिक होती है कि ये जो आयरन बनता है ये पिघला हुआ फॉर्म में बनता है, यानी कि मॉल्टन फॉर्म में बनता है। अब अगर आयरन पिघला हुआ यानी कि मॉल्टन फॉर्म में बनेगा, पिघले हुए फॉर्म में बनेगा, तो आप सोचो कितने, ओ भाई साहब आप इमेजिन नहीं कर रहे, यहाँ पे आयरन नहीं बन रहा, यहाँ पे पिघला हुआ आयरन बन रहा है। इसका मतलब आयरन कितना ज्यादा हीट यहाँ पे निकली होगी तब जाके वो मेल्ट हुआ होगा, समझ रहे हो आप? That is why, that is why this reaction use to be used. Actually पहले होती थी, अब तो नहीं होती। रेलवे ट्रैक्स को वेल्ड करती थी। आज भी कई जगहों पे जहाँ पे भी बिजली नहीं पहुंची है ढंग से या रिसोर्सेज नहीं है शायद वहाँ कर रहे हैं, बट अब तो बहुत अच्छे अच्छे टेक्नोलॉजी आ गई है ना। फिर एक छोटा टॉपिक आता है हमारे पास, एलॉयज। अच्छा ये तो मैंने आपको बता दिया एलॉयज क्या होते हैं। एलॉयज बेसिकली ये आपने नाइन्थ में पढ़ रखा है, दो मेटल्स, दो मेटल्स या मेटल या नॉन मेटल को जब हम होमोजीनियसली मिक्स करते हैं तो उनको हम एलॉय कह देते हैं ना। जैसे कि ब्रास जो है वो कॉपर और जिंक का एलॉय होता है, ब्रॉन्ज जो है वो कॉपर और टिन का एलॉय होता है, सोल्डर जो जिससे हम दो तारों को जोड़ते हैं ना टीवी वाले भैया, उससे पीबी और लेड। ऐसी एमलगम, एमलगम एक ऐसा और होता है, ओ और कह रहा हूँ, एक ऐसा एलॉय होता है जिसमें मरकरी के साथ हम कुछ भी मेटल डाल सकते हैं। जैसे आपको याद हो किसी का अगर कभी दांत में फिलिंग हुई हो तो वहां पे मरकरी के अंदर कोई भी मेटल को भर के वो दांत में भरते हैं तो उसको एमलगम एलॉय कहते हैं। एलॉय मतलब दो मेटल या मेटल या नॉन मेटल का होमोजीनियस मिक्सचर, इसको बेसिकली हम एलॉय कहते हैं, ठीक है। अब एलॉयज किसी भी दो मेटल या दो से ज़्यादा मेटल के मिक्सचर हो सकते हैं। एलॉय बनाए क्यों जाते हैं? तो आंसर है एलॉय अपने पेरेंटल एटम जिनसे उनको बनाया गया उनसे बहुत हार्ड होते हैं। जैसे कि मैंने बताया था गोल्ड, ये भी एक एलॉय पहन रखा है मैंने, कैसे? क्योंकि इसमें सिर्फ गोल्ड नहीं है, इसमें कॉपर या सिल्वर मिक्स किया गया इसे हार्ड बनाने के लिए। अब ये हार्ड है, अगर ये सिर्फ गोल्ड होता और मैं इसे मार रहा होता तो इसकी शेप बदल जाती, टेढ़ा हो जाता। इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है। जिसने इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर पढ़ा है उसको वहाँ पे नाइक्रोम पढ़ाया गया था, नाइक्रोम वायर जो कि निकल और क्रोमियम का ओर होता है, और रेजिस्टेंस ज़्यादा होने की वजह से हीटिंग इफेक्ट ज़्यादा पैदा करता है, अगर आपको हीटिंग इफेक्ट चाहिए तो। अब इनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी बहुत हाई होता है, इसलिए एलॉयज बनाए जाते हैं। अच्छा, इस पूरे चैप्टर में एक टॉपिक है कोरोजन नाम का, कोरोजन, और कोरोजन नाम का सेम टॉपिक हम कहाँ पढ़ चुके हैं? सेम टॉपिक कोरोजन हम कहाँ पढ़ चुके हैं? आंसर है केमिकल रिएक्शन इक्वेशन, तो इसलिए मैंने उसे स्किप किया, आप वहां से पढ़ सकते हो। सेम टॉपिक है, कुछ नहीं बदला। अच्छा, लेकिन यहाँ पे एक छोटा टॉपिक आता है, बच्चे हमेशा इसके ऊपर बात करते हैं, और वो एक्वा रीजिया। अब ये एक्वा रीजिया क्या होता है? पहली बात तो it is the mixture, it is the mixture of three is to one amount of HCl with HNO3, HCl with HNO3। यानी अगर मैं HCl और HNO3 को थ्री इज टू वन रेशियो में मिक्स कर देता हूं तो उसको एक्वा रीजिया बोलते हैं। अब इसका नाम एक्वा रीजिया क्यों पड़ा? एक्चुअली एक्वा रीजिया, रीजिया मतलब होता है रॉयल और एक्वा मतलब लिक्विड, रॉयल वाटर या रॉयल लिक्विड भी इसको बोलते थे। क्यों? ये इतना स्ट्रांग होता है। पहली बात तो है क्या, थ्री इज टू वन रेशियो में एच सी एल और एच एन ओ थ्री को मिक्स कर दें तो इसे एक्वा रीजिया बोल देंगे। अब ये है क्या, it can dissolve metals like gold, silver in it. ये इतना स्ट्रॉन्ग मिक्सचर बन जाता है इनके मिक्स होने के बाद कि अपने अंदर गोल्ड और सिल्वर जैसे मेटल्स को भी मिक्स कर सकता है। और यही रीज़न है बहुत बड़ा कि इससे पहले के ज़माने में हम लोग क्या करते थे, पॉलिशिंग करते थे। पहले के ज़माने में एक्वा रीजिया की मदद से क्या किया जाता था, उसमें वैसे अब क्योंकि ये इतना स्ट्रांग है गोल्ड को भी डिसॉल्व करता है तो गोल्ड की ज्वेलरी डालते थे और बाहर निकालते थे, इससे वो पॉलिश होती थी। एक्चुअली वो पॉलिश नहीं हो रही होती थी, उसके ऊपर की एक लेयर उसके अंदर डिसॉल्व हो जाया करती थी, जिससे कि गोल्ड का लॉस होता था। बट लोगों को पता नहीं था कि गोल्ड का लॉस हो रहा है, लोगों को कैसे पता चलेगा गोल्ड का लॉस हो रहा है, वो तो बाद में समझ में आया, फिर इसका इस्तेमाल बंद हो गया। ठीक है जी, तो ये हमारा इस चैप्टर का वन शॉट हुआ। आई होप आपको ये वन शॉट बड़ा अच्छा लगा हो। एक्सपेरिमेंट ज़्यादा नहीं थे मुझे पता है, बट, अ, हमने सारे टॉपिक इसमें कवर किए। कोरोजन मैंने आपको बताया, ये टॉपिक हम लोग केमिकल रिएक्शन इक्वेशन में पढ़ चुके हैं। अब बहुत जल्द एक सेशन ले आएंगे जहाँ पे हम मेटल्स एंड नॉन मेटल के सवाल करेंगे, जैसा कि हम हर बार कर रहे हैं। जो जिसको नहीं पता बता दूं, हम हर मंडे को मैं लाइव आता हूं और हम कोई ना कोई चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। तो जितने भी अभी तक मैंने आपको चैप्टर्स पढ़ाए हैं वन शॉट की फॉर्म में, सबके क्वेश्चन आंसर्स हम लोगों ने कर लिए हैं। तो और इसको आज हमने पढ़ा दिया, बहुत जल्द इसका भी लाइव सेशन जाके मेटल्स एंड नॉन मेटल के सवाल कर लेंगे। बट तब तक आप ये चैप्टर पूरा कर लो, रिएक्शंस पढ़ लो दिल से, दिमाग से, हर तरफ से। तो अगर ये वन शॉट अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट ज़रूर छोड़ के जाइएगा। Thank you so much, thank you.